Back to my channel myself Prachi and होने वाली सीएमए प्राची। गाइस आज मैं इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड का शॉर्ट नोट्स लेके आई हूँ आप लोग के लिए। मतलब मैं समराइज्ड वे में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी कि क्या है ये insolvency and bankruptcy code. Guys मैं ये चैप्टर ही क्यों कर रही हूँ, इसका ये रीज़न है कि मैं ना देखी हूँ कि इसमें से टेन परसेंट कवर करता ही हमारे सिलेबस का गाइस लॉ में, तो मैं नहीं चाहती कि आपके दस मार्क्स कहीं भी जाए इसके। तो गाइस अपन याद करने की भी कोशिश करेंगे, क्योंकि मैं चाह मैं चाहती हूँ कि यार आंसर तो अपन को क्वालिटी ही लिखना है एग्जामिनेशन में, तो फिर अपन क्या करेंगे, क्वालिटी आंसर लिखने के लिए थोड़ा लर्न करते हुए चलेंगे। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले इंट्रोडक्शन दे देती हूँ मैं। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड जो है ना वो दो डिफरेंट थिंग होती है गाइस। इंसॉल्वेंटी इंसॉल्वेंसी अलग, बैंक्रप्सी अलग, ठीक है। When outstanding liability are not paid even after the claim of creditor, जब कोई क्रेडिटर का क्लेम अभी तक हम पे नहीं कर पाए तो उसको बोलते हैं इंसॉल्वेंसी, ठीक है गाइस, उसको बोलते हैं इंसॉल्वेंसी। तो लर्न करते हैं अपन, the outstanding outstanding liability of a creditor paid not paid even after the claim, ठीक है, तो उसको इंसॉल्वेंसी बोलते हैं। However if it is a self declaration, अगर आप खुद से जाके बोल दोगे कि मैं नहीं दे सकता किसी के पैसे, तो आपको बोलेंगे आप बैंक्रप्सी हो, ठीक है गाइस। अगर आप सेल्फ डिक्लेयर कर दोगे कि मैं नहीं कर सकता, आप इन इनकेपेबल हो, इन आपके पास इनएबिलिटी है पे करने के लिए डेट्स, तो आप बैंक्रप्सी हो, ठीक है गाइस। ऐसा भी कह सकते हैं अपन कि इंसॉल्वेंसी के अंदर आता है बैंक्रप्सी, ठीक है। उसके बाद इन डेप्थ में अगर अपन देखा जाए तो जो कोर्ट है वो compulsory without any insolvency and bankruptcy can not commence, ठीक है गाइस। कोई भी अब कोई सर्टिफिकेशन चाहिए अपन को कोर्ट का, ठीक है गाइस, आप खुद से नहीं बोल सकते कि मैं बैंकरप्ट हो गया हूँ करके, आपको एक कोर्ट का सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, ठीक है। फिर statistical shown that total debt in India is around eleven percent of total lending, जितनी भी लेंडिंग होती है ना उसमें से ग्यारह परसेंट जो रहेगा वो टोटल डेट होते हैं, ठीक है। और अगर अपन कंपेयर करें अदर कंट्री के साथ तो फिर वो फिफ्टी सिक्स परसेंट है, जो कि अदर कंट्री के हिसाब से हमारी कंट्री में बैड डेट्स है, ठीक है गाइस। एमसीक्यूज वगैरह में आ सकते हैं इसलिए पढ़ा रही हूँ, ठीक है। फिर maximum of such debts defaults takes place in nationalise bank, और ये सब ना नेशनलाइज बैंक में होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। India has one thousand of pending cases for recovery of money, ठीक है गाइस, वन थाउजेंड अपने यहाँ पेंडिंग केसेस पड़े हैं, ठीक है, बहुत सारी बहुत सारे बैड डेट का, क्योंकि ना बहुत सारे लॉ अप्लाई होते हैं उसमें इसलिए, और ये ओवरलैपिंग नेचर के होते हैं इस वजह से भी। तो जो आईबीआईसी ना, आईबीसी वो पास हुआ था राज्यसभा में चार मई को 2016, गाइस डेट याद रख सकते हो, इजी है। चार मई 2016 को आईबीसी का राज्यसभा में ये पास हुआ था, ठीक है। उसके लोकसभा में पाँच को पास हुआ और 25 तारीख को प्रेसिडेंट ने अप्रूवल दे दिया और उसी दिन से ये एक्ट अलाउड है, ठीक है। तो 25 मई से ही ये एक्ट आ गया है। फोर को अपना राज्यसभा में थी, फाइव को लोकसभा में थी और 25 से आ चुका है इंडिया में, ठीक है गाइस। अब कौन कौन से इसमें आ चुके हैं तो देखो, ये कंपनीज एक्ट नया वाला, पुराना वाला, पार्टनरशिप एक्ट, एलएलपी एक्ट, ठीक है।
फिर recovery of debt due to bank and financial institute, ठीक है गाइस, रिकवरी करेंगे अपन जो भी बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से, वहाँ से सफासाई एक्ट से, ठीक है, सिख इंडस्ट्री कंपनी एक्ट से, प्रेसिडेंसी इंसॉल्वेंसी एक्ट से और प्रोविजनल इंसॉल्वेंसी एक्ट से। नेक्स्ट है कि क्या प्रियम्बल था आईबीसी का, ठीक है गाइस, प्रियम्बल मतलब सेट्स, मतलब कैसा सेट टाइप का बोल सकते हैं अपन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है। तो देखो इसका क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, तो देखो सबसे पहले तो ये क्या कंसोलिडेट किया सारे अमेंड लॉ को, जो भी लॉ दूसरी दूसरी जगह फॉल हो रहे थे ना गाइस, उन सारे को एक साथ ले आ गया, इसलिए इसका नाम है insolvency and bankruptcy code. Guys code का मतलब यही होता है कि वो एक खुद में सब कुछ रहता है वो, ठीक है। एक्ट में क्या रहता है कि एक्ट में अमेंडमेंट्स आते हैं, ठीक है, और बाकी दूसरी जगह से भी वो ले सकते हैं अपन कुछ पॉइंट्स, कुछ सेक्शन, कोई चीज़ ओवर राइडिंग होती है, ये सब होता है ना। बट कोड में ऐसा होता है कि कोड में अगर आप यहाँ आ गए हो तो यहीं क्यों सब कुछ, फिर आपको कहीं नहीं भेजेंगे कि हाँ यहाँ ये वाली लाइन वहाँ से रिफर कीजिए, वो वाली लाइन वहाँ से रिफर कीजिए, ऐसा नहीं होता इसमें, ठीक है। तो देखो ये क्या क्या कंसोलिडेट कर दिया सारे एक्ट को, ठीक है। फिर ये complete insolvency proceeding timely manner में करवाता है, ठीक है। फिर ये मैक्सिमाइज करता है हमारे असेट्स की वैल्यू को, ठीक है। गाइस सोचो ना, मैं एकदम दिमाग लगा के अपन याद करते तीन पॉइंट को। देखो कोई कोड आया तो क्यों आया होगा, ताकि सारी चीज यहाँ पर एक जगह मिल जाए अपन को। इसको ना आप मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल समझ लो, जहाँ पर सारी चीज का इलाज होता है, ठीक है। फिर ये क्या करेगा, आपके काम को जल्द से जल्द करने की कोशिश करेगा, एक जगह पे क्यों इकट्ठा करते चीज, ताकि जल्दी जल्दी पहुँच सके वहां पर, टाइम भी बचता है, ट्रैवलिंग बचता है, ठीक है। फिर मैक्सिमाइज असेट की वैल्यू क्यों करेंगे गाइस, क्योंकि अगर असेट ज्यादा रहेगा तब तो लाइबिलिटी पे ऑफ करोगे ना, ठीक है। तीन पॉइंट याद हो जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब इंटरप्रेन्योरशिप को डेवलप करता है, ये पॉइंट आया हुआ है, लिख देना बस, ठीक है। उसके बाद फिर increase the availability of credit, credit को अवेलेबल करवाएंगे तब तो जाके क्रेडिटर्स को फील प्राउड होगा या फील प्रोटेक्टेड होगा ना। अगर आप कुछ ऐसा काम करोगे ही नहीं तो आपके पास क्यों आएंगे, आपके पास कुछ अच्छे केसेस सॉल्व रहेंगे तब तो लोग आपके पास आएंगे ना कि हाँ ये अच्छा बंदा है, ये सॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो वैसा टाइप का ही कि क्रेडिटर प्रोटेक्टेड फील करेंगे तब तो क्रेडिटर क्रेडिट अवेलेबिलिटी नहीं रहेगी तो कैसे आप उनको प्रोटेक्टेड फील करा सकते हो। आप सोचोगे ना मैम क्या फालतू कहानी सुनाते रहती है करके, गाइस याद करने के लिए सुना रही हूँ मैं, ताकि आप कनेक्ट करके याद रख सको कि बकवास तो याद रहती है इंसान को, ठीक है। तो बकवास के साथ काम की बातें भी याद रहेगी, ठीक है। फिर to balance the interest of everyone including government, balance आपका निकलाना है उसको, मतलब बैलेंस करना है उसको इंटरेस्ट और सारे गवर्नमेंट का भी, ठीक है। और फिर establish the insolvency and bankruptcy code का बोर्ड, बोर्ड भी इस्टेब्लिश करना है, ठीक है गाइस। आई होप आप लोगों को पूरे पॉइंट्स याद हो गए होंगे। मैं चाहती हूँ कि पूरा आईबीसी याद कर लो, इंपॉर्टेंट है गाइस, इसमें से डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा, I am hundred percent sure, ठीक है, देखो अपन याद कर लेते हैं। पहले ऑब्जेक्टिव क्या क्या कि कंसोलिडेट करेगा सारे एक्ट को, इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग को टाइमली मैनर में करेगा, मैक्सिमाइज करेगा असेट्स को, प्रमोट करेगा एंटरप्रेन्योरशिप, अवेलेबल करेगा क्रेडिट, सो that creditor जो रहेंगे वो प्रोटेक्टेड फील करेंगे, इंटरेस्ट सारे लोगों का क्या करेंगे, इंक्लूडिंग गवर्नमेंट का बचा मतलब बचाने का ही इनका काम है। और इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी एक बोर्ड बनेगी, बोर्ड जिसका नाम रहेगा आई बी सी बी। अब एप्लीकेबल क्या, कैसे, कहाँ कहाँ पे कैसे क्या होता है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेबिलिटी ये सारी इंडिया में। बट गाइस बहुत ध्यान से सुनना कि ये जो जे एन के है ना, वहाँ पर पार्टनरशिप और इंडिविजुअल का नहीं होता है। मतलब अगर आप इंडिविजुअल हो या फिर आप पार्टनरशिप हो तो फिर आप आईबीसी के केस की वहाँ से नहीं लड़ सकते जे एन के से, ठीक है। बट कॉर्पोरेट में होता है, क्योंकि देखो गाइस इसमें ना आप ऐसे दो टुकड़े में समझो कि एक इंसान है ये दो, ठीक है, तो ये क्या हुआ कॉर्पोरेट हुआ और ये क्या हुआ नॉन कॉर्पोरेट हुआ, नॉन कॉर्पोरेट हुआ, ठीक है। तो ये इसमें क्या आएँगे, इंडिविजुअल्स आएँगे, तो इन लोग नहीं आ सकते बट कॉर्पोरेट आ सकते जे एन के वाले, ठीक है। I hope आपने समझा होगा कि जो जे एन के के कॉर्पोरेट्स है वो लोग आ सकते हैं, बट वहाँ के इंडिविजुअल लोग और पार्टनरशिप लोग आईबीसी में नहीं आ सकते। ये क्वेश्चन फिलअप कहीं पर भी आ सकता है, ठीक है, गलत नहीं करना। यहाँ तक कवर किया मैंने, अब आगे देखते हैं। IBC sixteen apply to insolvency of following organisations. Company register guys, जो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर है वो और जो प्रीवियस एक्ट में रजिस्टर थी वो दोनों में एप्लीकेबल है, ठीक है। Company register under special act, कोई भी स्पेशल एक्ट में अगर कोई कंपनी है तो उस पर भी एप्लीकेबल है। एलएलपी एक्ट पे है, अपन डिस्कस कर चुके ऊपर भी, वही है सेम। नोटिफाइड जगह पे एप्लीकेबल है, जहाँ पर पर्सनल गारंटीज देते हैं वहाँ पर एप्लीकेबल है। पार्टनरशिप फर्म, प्रोप्राइटरी और इंडिविजुअल, जितने नाम याद आएँगे ना एग्जाम में बैठे बैठे सब लिख देना, ठीक है। फिर से रिवाइज करवा देती हूँ यार। देखो कंपनीज एक्ट, प्रीवियस एक्ट, ठीक है, स्पेशल एक्ट, एलएलपी एक्ट, ठीक है। फिर क्या हुआ, गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करती वो भी, पर्सनल गारंटीज भी आ गई, पार्टनरशिप भी आ गया, प्रोप्राइटरी भी आ गया, इंडिविजुअल भी आ गया, सब आ गए, ठीक है। अब किसके ऊपर नहीं होता ये इंपॉर्टेंट है, किसके ऊपर होता वो तो एकदम ईजी था, किसके ऊपर नहीं होता ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये किसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता, नहीं होता financial service providers, financial service provider के ऊपर नहीं होता, जैसे कि बैंक हो गया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट हो गया, इंश्योरेंस कंपनी हो गया, एसेट रिकंस्ट्रक्शन हो गया, म्यूचुअल फंड्स हो गया, और फिर इन्वेस्टमेंट स्कीम्स हो गए, पेंशन स्कीम्स हो गए, इनके ऊपर ना अलग से ना आरबीआई ने लगा रखा है गाइडेंस वगैरह, उनके आरबीआई के अंडर है ये सब, मतलब वो ध्यान रखेगा उनका, हमारा जिम्मेदारी नहीं है। हम लोग अपने आप को क्या मान रहे हैं, आईबीसी, ठीक है, तो आईबीसी का जिम्मेदारी ये नहीं है, आईबीसी नहीं करेगा ये सारे काम, आरबीआई करेगा। कौन कौन से, फिर से बता रही हूँ मैं, याद रखना, एग्जाम में आएगा, याद कर लो। Financial service provider, banks, financial institutes और insurance, asset reconstruction, mutual funds और स्कीम जो भी आती है ना, पेंशन स्कीम, ये वो, ठीक है।
अब अब आते हैं अपन बोर्ड पे। तो आईबीसी का बोर्ड क्या है, ठीक है? Board it is establish by central government, central government ने हमको स्टैब्लिश किया है, ठीक है। इसके बाद सारे पावर है जो सिविल कोर्ट के पास होते हैं, ठीक है। ये इशू कर सकता है summon, demand discovery of documents कर सकता है, इंस्पेक्शन कर सकता है बुक्स और रजिस्टर्स की, इशू कर सकता है कमीशन फॉर डूइंग एग्जामिनेशन, ठीक है गाइस। ऐसा आ सकता है कि क्या वो कमीशन इशू कर सकता है एग्जामिनेशन के लिए, ट्रू या फॉल्स, तो आपको ट्रू लिखना है, ठीक है। मैं आपको ना हर चीज़ के लिए एकदम प्रिपेयर कर रही हूँ, true false, matching, MCQs and answering the questions, ठीक है। इसको पढ़ के जाओगे कम से कम दस नंबर मिलेंगे ही आपको एग्जाम में, चिंता ही मत करो, ठीक है। तो अब मैंने स्ट्रैटेजी भी बनाई कि लॉ में कैसे हाईएस्ट मार्क्स ला सकते हैं, आप मेरे यूट्यूब चैनल में जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं, पावर क्या क्या मिला है इसको। सिविल कोर्ट का मिल गया है, समन इशू करने का, डिमांड डिस्कवरीज का, इंस्पेक्शन का, रजिस्टर का, रजिस्टर का इंस्पेक्ट कर सकता है और कमीशन दे सकते हैं एग्जामिनेशन के लिए। गाइस आप लोग मेरे को कमेंट करके नहीं बताते हो कि मैं कैसी वीडियोस बनाती हूँ, जाओ मैं आप लोग के लिए ना नहीं बनाऊंगी अब से, आप ऐसा करो ना मेरे साथ, ठीक है। मैं तो अच्छी हूँ, छोड़ो मैं बना दूंगी। It is headed by the chairman and has ten members. Guys इसमें दस लोग रहते हैं जिसमें से तीन होल टाइम रहते हैं, दस मेंबर रहते हैं जिसमें से तीन होल टाइम रहते हैं, याद रखना। दस में से तीन होल टाइम, दस में से तीन होल टाइम, दस में से तीन होल टाइम, ठीक है। मेन फंक्शन क्या है इनका कि ये एग्जीक्यूटिव रेगुलेट करे अपने प्रोफेशनल्स में, एजेंसीज में और यूटिलिटीज में। गाइस ये तीन रहते हैं इसके, ऐसा करके तीन, वन टू थ्री। पहला क्या था प्रोफेशनल्स, दूसरा क्या था एजेंसी और तीसरा यूटिलिटी। अब कुछ लिस्ट है जो आईबीसी काम करती, कितने पॉइंट है, इतने पूरे दो पेज भर के पॉइंट्स है, ठीक है। चलो एक एक पेज करके याद करते हैं। सबसे पहले तो आपको ये सोचना है कि यार अपन अपन ऐसे कहानी बना के याद करते ताकि ना अपन को जल्दी याद हो जाए सारी चीज़ क्या है। एक बार और बता देती हूँ मैं। Following are the list of performance, ठीक है। फंक्शन परफॉर्म जो कि आईबीसी करता है, मतलब आईबीसी का काम क्या है, मेनली उसका काम क्या है। तो देखो वो क्या करेगी, लाइसेंस देगी, ठीक है। फिर एक क्राइटेरिया बताएगी प्रोफेशनल्स को लेके, उनका फीस चार्जेस बताएगी, प्रोफेशनल को स्पेसिफाई कोड्स बताएगी, उनको सिलेबस बताएगी एग्जामिनेशन के लिए, स्टोरेज करेगी, यूटिलिटीज। देखो गाइस इतना तो अपना ना सीएमएस से रिलेटेड है, मतलब ऐसे याद करने के लिए इजी होगा ना, इसलिए बोल रही हूँ मैं। ये पॉइंट जो है ना, पांच पॉइंट जो कि अपन सीएमएस से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अपन इसको ऐसे थोड़ा दूसरा कलर के पेन से बताते हूँ। ये जो पॉइंट्स हो गए ना अपने, ये सीएमएस से रिलेटेड हो गए, ठीक है। तो ऐसे पांच पॉइंट, लाइसेंस, ठीक है, criteria, fees and charges, code and conduct और स्पेसिफाई सिलेबस। Then फिर आगे अपन यूटिलिटी से रहता है रिलेटेड, एक यूटिलिटी से स्टोरेज, ठीक है। Then क्या है, देन फिर अपना ये है inspections and investigations, information and documents, performance, जो प्रोफेशनल्स का परफॉर्मेंस है उसको मॉनिटर करना, यहाँ पर अपन डाल सकते हैं इस पॉइंट को, इधर ही डाल देंगे, सिक्स पॉइंट हो जाएगा फिर, ताकि एक साथ याद करते बने ना, ठीक है। फिर पब्लिश स्टैटिस्टिकल्स डाटा, फिर डाटा कलेक्शन करना, फिर रिकॉर्ड्स को कलेक्ट करना। देखो गाइस एक जैसा ही, देखो डाटा कलेक्शन करना, रिकॉर्ड मेंटेन करना एक जैसा हो गया, ठीक है। इस्टेब्लिश करना कमेटी, यार ये सब तो एकदम कॉमन सेंस के पॉइंट्स है ना, इसको अपन फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। इंस्पेक्ट करना, इन्वेस्टिगेट करना, इंफॉर्मेशन को डिमांड करना, परफॉर्मेंस को मॉनिटर करना, स्टैटिस्टिकल डाटा मंगाना, डाटा कलेक्शन करना, डाटा मेंटेन करना और इस्टेब्लिश करना कमेटी, ठीक है। इसके अलावा अपन क्या पांच पॉइंट पढ़े थे कि लाइसेंस देती है, क्राइटेरिया बताती है, फीस बताती है, सिलेबस बताती है, कोड ऑफ कंडक्ट बताती है, पांच चीज, ठीक है। आई होप आपको याद हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। मेंटेन वेबसाइट, वेबसाइट मेंटेन करती है, मेमोरेंडम मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बताती है, इशू करती है ग्रेवियंस के लिए गाइडेंस, ठीक है। और फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट, रेगुलेशन करेगी, प्रमोट करेगी गुड गवर्नेंस और other functions as may be prescribed. एक और बार पढ़ लेते गाइस, ये ना एमसीक्यू में भी आ चुका है तो आते रहता है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले क्या है, मेंटेन करेगी वेबसाइट, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग बनाएगी, गाइडेंस देगी, ग्रेवियंस रिड्रेसल करेगी, और फिर आर एन डी होता है, ठीक है। फिर रेगुलेशन बताएगी इंप्लीमेंटेशन के लिए, good governance as may be prescribed. I hope guys मैं आपको लर्न करवा पाई हूँ और आप एग्जाम में गलत आंसर नहीं लिख के आएंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, regulator mechanism and regulator bodies under IBC. देखो गाइस मैकेनिज्म है एक, मैकेनिज्म है और एक बॉडीज है, ठीक है। अब उसके बारे में देखते हैं अपन क्या है, ठीक है। तो देखो फॉलोइंग आर द मैकेनिज्म. सबसे पहले आईबीसी कोड है, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले एक Insolvency and Bankruptcy Board of India है और एडजुकेटिंग अथॉरिटी है, ठीक है। दो पार्ट्स है इसके, एक तो आईबीसी, आईबीसीबी, आईबीसीबी है एक तरफ और एक एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी है। जो आईबीसी इसके अंदर क्या क्या है, प्रोफेशनल एजेंसीज है, प्रोफेशनल इंसॉल्वेंसी है और ये इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज है। गाइस मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, इसमें तीन होते हैं प्रोफेशनल्स, ठीक है। जो प्रोफेशनल एजेंसीज होती है इसमें ना आप मेनली ना ये याद करो, रुको हाईलाइटर काम ही नहीं करता। देखो सबसे पहले आप इसका एजेंसी याद करो, इसके प्रोफेशनल्स याद करो और इसकी यूटिलिटीज, ये मेन पॉइंट है, तीन होते हैं इसमें, ठीक है। ये क्या पढ़ रहे हैं अपन, फिर से बता देते हैं। मैकेनिज्म के अंदर मतलब बॉडीज कौन कौन सी होती है, तो देखो एक एजेंसी होगी, प्रोफेशनल यूटिलिटीज होगी, ठीक है। ऑलरेडी डन आईबीसीबीआई अपन पढ़ चुके हैं, ठीक है, अब अब एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी बता रही हूँ मैं क्या होती है। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी मतलब एक अथॉरिटी होती है जो कि इशू करती है जजमेंट्स। गाइस आप ये सोच सकते हो कि एक अ, मतलब घर घर में जैसे जो बड़ा होता है ना उसको एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी बोलते हैं अपन, जिनकी जिनका राज चलता है घर पे या फिर जिनकी सारी बातें सारे लोग बात मानते हैं जिनकी, तो वो अपनी एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी होती है। ठीक है, उसके बाद फिर for corporate person it is NCLT. अगर अपन कंपनी की बात करते हैं, कॉर्पोरेट्स की बात करते हैं तो एनसीएलटी होता है। और अदर के लिए क्या होती है, debt debt recovery tribunal. Guys आप इसको ऐसे समझो कि समझ लो कि इसमें दो पॉइंट है, दो पॉइंट है, तो एक जो है ना कंपनी से रिलेटेड है, कंपनी बोलते हो तो कॉर्पोरेट ही माना करो, और एक नॉन कंपनी मतलब नॉन कॉर्पोरेट्स है। तो इनके लिए नॉन कॉर्पोरेट्स के लिए कौन सी है, इनके लिए तो एनसीएलटी है, एनसीएलटी। और इनके लिए क्या है, debt recovery, debt recovery tribunal, debt recovery tribunal है। ठीक है गाइस, आई होप आप लोग को क्लियर हुआ होगा इतना। ये दो पॉइंट आगे बढ़ते हैं। Appeal against NCLT can be filed in NCALT. Guys अगर आप यहाँ पर परेशान हो, यहाँ से खुश नहीं हो तो आप जा सकते हो अपीलेट ट्रिब्यूनल पास, और अगर आप डेट रिकवरी से खुश नहीं हो तो आप इसके अपीलेट के पास जा सकते हो। इजी पॉइंट। नेक्स्ट है कि appeal against order of appellate, दोनों के जगह अगर आप जा, अगर वहाँ पर भी नहीं पसंद आ रहा है तो आप सुप्रीम कोर्ट के 45 डेज के अंदर जा सकते हैं। एमसीक्यूज में आया था कल ही, चाहा था ये कि सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं क्या, तो हाँ जा सकते हैं, 45 डेज के अंदर जा सकते हैं। फिर अपन एजेंसी पढ़ लेते हैं। अभी अपीलेट ट्रिब्यूनल पढ़ लिए, अपीलेट सॉरी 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 अपन अभी क्या क्या पढ़ लिए, रुको मैं आपको बता देती हूँ। अभी अपन एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी पढ़ लिए तो ये गया। अब अपन क्या पढ़ रहे हैं, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स पढ़ते हैं पहले। नहीं एजेंसी दिया हुआ है, एजेंसी पढ़ लेते हैं पहले, ठीक है, फिर ये पढ़ेंगे। देखो एजेंसी में क्या होता है, it means any person register as agency with IBC. कोई भी अगर आईबीसी के अंदर एजेंसी की तरह रजिस्टर होगा तो उसको बोलेंगे कि आईबीसी की वो एजेंसी है। सो इजी। जो एजेंसी रहेगी, such agency has a role to develop professional standards and codes of ethics. Guys हर चीज़ ना एथिकल वे में होना चाहिए, ठीक है। तो उसको कौन डेवलप करेगा, तो वो एजेंसी डेवलप करेगी, ठीक है। तो एजेंसी का रोल है कि वो डेवलप करे ऐसे कोड्स ऑफ कंडक्ट एथिक्स के, जिससे काम अच्छे से हो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स का, ठीक है। This agency will become first level regulator, ये आपका फर्स्ट लेवल रेगुलेटर बनेगा एज अ प्रोफेशनल्स में, ठीक है। Such agency will increase the level of competition, ये लेवल ऑफ कंपटीशन इंक्रीज करेगी। तो चार पॉइंट है, इसके ऊपर शॉर्ट नोट आ सकता है कि क्या होता है आईबीसी एजेंसीज करके बताओ करके, तो आप एक पूरा लाइन लिखना जो इसमें लिखा है, एकदम ईजी वे में ही लिखी हूँ मैं। देखो सबसे पहले आपको ये लिखना है कि जो एजेंसी होती है वो रजिस्टर पर्सन होती है, ठीक है। उसके बाद फिर कोई भी पर्सन मतलब रजिस्टर हो सकता है एजेंसी के अंदर, पहला पॉइंट ये है। उसके बाद फिर ये डेवलप करती है स्टैंडर्ड्स, ठीक है, इसका काम है कि डेवलप करे स्टैंडर्ड इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स के लिए। उसके बाद जो एजेंसी होती है वो फर्स्ट लेवल रेगुलेटर होती है, और फिर आपको बताना है कि ये लेवल ऑफ कंपटीशन को इंक्रीज कर देती हैं।
अब अपन, मैं इतना देर से बोल रही हूँ इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल, आखिर ये क्या होता है भाई, ये कौन सी चिड़िया है? तो चलो उस चिड़िया के बारे में जानते हैं। चलो देखते हैं। Insolvency professional is a person qualified insolvency professional evaluated criteria. Guys अभी अपन देखे थे ना सिलेबस होता है, एग्जाम होता है, तो उसमें जो पास हो जाते हैं, जो लोग क्वालिफाई हो जाते हैं, उनको बोलते हैं अपन इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स, ठीक है। वो लोग जो होते हैं उनके पास मेंबरशिप होती है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसी की, ठीक है। ऐसा समझ लो कि एजेंसी जो एक वो ऐसा टाइप का कुछ मान लो और उसके अंदर इसकी मेंबरशिप होती है जो इनके पास होती है, ठीक है। It will have follow the codes of ethics, जो कि एजेंसी ने बताया कोड्स ऑफ एथिक्स, वो इनको फॉलो करना है, इनका काम है, ठीक है। अदरवाइज जो अगर नहीं मानते ना तो इनके लिए इनकी तरफ खिलाफ एक्शंस लिया जा सकता है, ठीक है। तो मैं फिर से बता देती हूँ, अगर आप शॉर्ट नोट में आ गया इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स तो लिखना है कि इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स पर्सन होते हैं जो कि क्वालिफाई होते हैं इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल इवैल्यूएशन क्राइटेरिया में, ठीक है। इनके पास मेंबरशिप होती है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसी की, ठीक है। ये फॉलो करते हैं कोड ऑफ एथिक जो कि एजेंसी ने बताया है, और अगर वो बात नहीं मानेंगे तो उनके खिलाफ क्या होगा, एक्शन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इंसॉल इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज क्या होते हैं गाइस, अब देखते हैं, ठीक है। मैं आपको फिर से बता देती हूँ एक बार कि अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं। ये देखो अपन ये कर रहे थे तो ये हो गया अपना, ये हो गया, अब ये बचा है सिर्फ, तो ये पढ़ रहे हैं अब अपन, ठीक है। तो यूटिलिटीज क्या होती है, तो information utilities means a person who is registered as information utilities with I I B B I, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन यूटिलिटी जो है वो एक अ पर्सन है, मतलब एक पर्सन है हु इज रजिस्टर्ड, जो कि रजिस्टर्ड है इसके अंदर, ठीक है। ये कोई जगह नहीं है या फिर ऐसा कुछ नहीं है, एक पर्सन है, ठीक है, जो कि इसके अंदर रजिस्टर्ड है, ठीक है। उसके बाद फिर utilities provides code of service as prescribe by I B I, मतलब कोड्स बताती है कोर सर्विसेज के, ठीक है गाइस। उसके बाद क्या है, following are the core services. कौन कौन सी कोर सर्विस बताएगी मैम, तो बताती हूँ मैं। देखो सबसे पहले तो एक्सेप्ट करती है इंफॉर्मेशन फ्रॉम प्रिस्क्राइब्ड सोर्सेज, जो भी सोर्सेज है वहाँ से इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट करती है। देन क्या करती है, safe and accurate regarding the information. उसके फिर देखती कि क्या इन्फॉर्मेशन सेफ और एक्यूरेट है, मतलब कोई अफवाह तो नहीं है, ह्यूमर तो नहीं है, ठीक है। देन ऑथेंटिकेट करती है वो इन्फॉर्मेशन जो कि सबमिट किया इंसान, वो तो इंसान का वेरिफिकेशन भी ज़रूरी है, कोई भी आकर कुछ भी बोलेगा तो मान थोड़ी ना लेंगे, ठीक है गाइस। तो उसके बाद फिर वो देखती है। उसके बाद क्या करती है, प्रोवाइड करती है information of insolvency professionals and liquidator. वो उसके बाद फिर इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स एंड लिक्विडेटर को इंफॉर्मेशन देती है गाइस, ठीक है। तो मैं आपको फिर से रिवीजन करवा देती हूँ कि यूटिलिटीज़ क्या होती है। तो देखो सबसे पहले वो एक्सेप्ट करती है इन्फॉर्मेशन बाहर से, उसके बाद फिर पहले इन्फॉर्मेशन को जांच करती है, उसके बाद वो इंसान को जांच करती है, उसके बाद ही वो लिक्विडेटर को दे देती है, ठीक है। आई होप आपको ये तीनों पॉइंट समझ में आ गए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है गाइस। ऐसा करती हूँ मैं क्विक रिवीजन करवाई देती हूँ, चलो कर लेते हैं, यहाँ से करते देखो।
देखो। सबसे पहले जो बैंक्रप्सी कोड है उसके अंदर दो पार्ट्स है। पहला एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी होती है और एक इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोर्ट बोर्ड होती है, बोर्ड है ये बोर्ड, ठीक है। बोर्ड के अंदर तीन लोग हैं, ठीक है, एजेंसीज है, लोग हैं, प्रोफेशनल्स है और यूटिलिटीज है। एजेंसीज, एजेंसी क्या करती है, एजेंसी जो होती है, नहीं सॉरी, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी पहले बता रही हूँ। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी जो होती है उसके पास अथॉरिटी की वो इशू करती है जजमेंट्स, ठीक है। जो अथॉरिटी होती है वो एनसीएल, जब अपन कॉर्पोरेट्स होते हैं तो एनसीएलटी के पास जाते हैं, और अगर अपन इंसान इंडिविजुअल होते हैं तो अपन कहाँ जाते हैं, DRT, dispute dispute recovery tribunal. अगर इनके अ, फैसले से खुश नहीं रहते तो एपिलेट के पास जाते हैं दोनों के। 45 डेज के अंदर सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं एपिलेट से खुश ना होते हुए। उसके एजेंसीज, एजेंसी क्या होती है, ये it means any person register, जो लोग भी इसके अंदर रजिस्टर होंगे उन लोग एजेंसी के अंदर आ जाएँगे, ठीक है। ये डेवलप करती है codes and standards, first level of regulator करती है ये, और ये लेवल ऑफ कंपटीशन को बढ़ाती है। इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स कौन होते हैं, जो कि क्वालिफाई होते हैं, जिनके पास मेंबरशिप होती है एजेंसीज की, और इनके खिलाफ एक्शन ले लेते हैं अगर ये बात नहीं मानते तो, ठीक है। यूटिलिटीज़ क्या होती है, पर्सन होते हैं जो इनके इसके अंदर रजिस्टर होते हैं, इनके पास कोर सर्विसेज रहती है जो कि देते हैं, जैसे कि पहली सर्विस ये है कि इन्फॉर्मेशन लेते हैं, उस इन्फॉर्मेशन को चेक करते हैं, उसके फिर इंसान को वेरीफाई करते हैं और उसके बाद फिर लिक्विडेटर को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। आई होप गाइज आप लोग यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ गाइज लाइक कर दीजिए वीडियो को, so that I can understand your feelings. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रोसेस क्या होती है, अब देखते हैं। इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस क्या होती है, इंसॉल्वेंसी रेगुलेशन प्रोसेस क्या होती है, ठीक है। तो देखो, out of all topic of IBC 16 only following are covered in CMA final syllabus, ठीक है। सारे में से सीएमए फाइनल सिलेबस में जो जो है मैं वो पढ़ा रही हूँ बस। देखो सबसे पहले क्या कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रोसेस है, फिर लिक्विडेशन प्रोसेस है, ठीक है। तो देखो रिजोल्यूशन प्रोसेस क्या है पहले वो देख लेते हैं। देखो सबसे पहले डिफॉल्ट होता है, डिफॉल्ट हो गया। अब क्या होगा, appointment of an insolvency professional. एक इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को हम बुलाएँगे जिनको अपन प्यार से क्या बोलते हैं अपन अपनी भाषा में लिक्विडेटर, ठीक है। फिर वो क्या करेगा, एक पीरियड बताएगा कि इतने से इतने दिन तक मैं काम करूँगा, मतलब 180 डेज से लेके उनको 90 डेज का एक्सटेंशन मिलता है। I am so sorry, 90 नहीं 180 डेज का ही मिलता है, 90 डेज का एक्सटेंशन मिलता है, मैं सही बोली थी, यस। देखो 180 डेज वो काम करते हैं और उसके बाद अगर वो काम नहीं कर पाए पूरा तो वो एक्सटेंड करवा सकते हैं और 90 डेज, तो ये हो जाता है 270, ठीक है।
तो मैं क्या बता रही थी कि देखो अगर कोई डिफ़ॉल्ट होता है तो अपन अपॉइंट करते हैं अपने प्यारे लिक्विडेटर जिसका नाम होता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल, जो कि 180 दिन तक काम करता है और जो 90 डेज तक एक्सटेंड हो सकता है। और उसके बाद फिर क्रे-, क्रेडिट कमेटी को एक फाउंड, अ, फॉर्म, फॉर्म करते हैं अपन, क्रेडिट कमेटी को फॉर्म करते हैं, ठीक है। ये जो रहती है उसमें 75% जो रहते हैं उनका अपन को अप्रूवल चाहिए रहता है क्रेडिटर्स का, अगर वो मिल जाता है तो फिर इम्प्लीमेंट कर देते हैं अपन प्लान को, और अगर नहीं होता तो फिर अपन लिक्विडेटर के पास जाते हैं, लिक्विडेशन में चल जाती है। लिक्विडेशन मतलब कंपनी लिक्विडेशन में चल जाती है, ठीक है गाइस। मैं फिर से रिकॉल करवाती हूँ आपको। देखो सबसे पहले रिजोल्यूशन प्रोसेस चालू होगी तो अपन को डिफॉल्ट होना जरूरी। डिफॉल्ट जैसी वो अपन अपॉइंट करते हैं एक तो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स को, जो कि एक सौ दिन, 180 दिन तक काम करता है, बस 90 डेज का उसको एक्सटेंशन मिलता है। उसके बाद अपन एक कमेटी बनाते हैं, अगर 75% क्रेडिटर बोलेंगे हाँ हाँ बना दीजिए तो ठीक है, अगर नहीं बोलते तो फिर अपन, अ, कंपनी को लिक्विडेट करवा देते हैं। Section 4 initiative of, uh, committee, अगर कमेटी का इनिशिएटिव क्या होगा, ठीक है, तो process starts only with a default, जब डिफॉल्ट होता है तब चालू होता है प्रोसेस, ठीक है। Default means default of minimum 1 lakh rupees which can be increased by CG but it can not exceeds 1 crore. Guys इसमें अमेंडमेंट आ चुका है, ये 1 करोड़ है, 1 करोड़ सही है, ठीक है। तो जो डिफॉल्ट है कम से कम मिनिमम 1 करोड़ का होना चाहिए। Such, uh, such amount shall be verified per petition, which means if one and more individual together want to file case, they can if the aggregate amount become 1 crore. ठीक है गाइस, अगर आपको पिटीशन फाइल करना है तो आपका खुद का 1 करोड़ का वो होना चाहिए कि यार कंपनी नहीं दे रही मेरे 1 करोड़ रुपए रख लिए, या फिर आपके, आपके दोस्त, आपके जान पहचान जो लोग भी कंपनी से पीड़ित है उन लोग सबका मिला के 1 करोड़ होना चाहिए एग्रीगेट में, ठीक है, तब जाके आप यहाँ पे पिटीशन फाइल कर सकते हो। सेक्शन 6 जो है, who can be initiate insolvency process, कौन चालू करता है गाइस, तो देखो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स जो होते हैं ना वो लोग फिल करते हैं, और ऑपरेशनल क्रेडिटर्स ये दोनों जो रहते हैं वो लोग खुद जाके बोलते हैं कि हम पिटीशन फाइल करेंगे, बट उनका अमाउंट कितना होना चाहिए, कम से कम 1 करोड़, ठीक है। Uh, financial creditor means a person to whom financial debts are owned, including the real estate and all guys, financial creditors वो होते हैं जो लोग ना फाइनेंशियली परेशान होते हैं कंपनी से, जैसे कि फाइनेंशियल डेट देते हैं, लोन दे दिए तो फाइनेंशियल डेट हो गया। ऑपरेशनल क्रेडिटर वो होते हैं जिससे अपन ऑपरेशन से रिलेटेड होते हैं। गाइस दो टाइप के लोग होते हैं, देखो आप समझो कि अगर कंपनी को लोन की जरूरत है तो वो क्या लेगी, फाइनेंशियल लोन लेगी, है ना, मतलब जो नॉर्मल लोन लेते हैं अपन तो उसको बोलते हैं फाइनेंशियल क्रेडिटर्स। और समझ लो कि वो आपसे रॉ मटेरियल खरीदी है, है ना, और आपको पैसे नहीं दी, तो आप क्या होगा, ऑपरेशनल क्रेडिटर हो गए, ठीक है। रॉ मटेरियल वाले जो होते हैं जिसके बिना ऑपरेशन नहीं चल सकता कंपनी का, वो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स होंगे, ठीक है। तो operational creditor means claim regarding goods and services and employment, ठीक है गाइस, गुड्स सर्विस एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड होते हैं ऑपरेशनल डेट्स। जैसे कि ऑपरेशनल डेट्स में एम्प्लॉइज भी आ सकते हैं अगर कंपनी उनकी सैलरी नहीं दे रही है तो, ठीक है।
देखो मैंने बोला वो आ भी गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, रिवीजन करवा दूँ क्या? करा देती हूँ। देखो सेक्शन सिक्स में लिखा है कि कौन लोग जा सकते हैं इनिशिएटिव लेके कि हम कंपनी को बंद करो करके। तो अगर उनका क्लेम वन करोड़ तक है तो वो लोग जा सकते हैं, जो कि ऑपरेशनल क्रेडिटर, फाइनेंशियल क्रेडिटर होना चाहिए। ऑपरेशन मतलब जो डे टू डे एक्टिविटी जो बिजनेस की होती है उससे रिलेटेड हो, जैसे कि एम्प्लॉइज और जो लोग रॉ मटेरियल सप्लायर्स होते हैं वो सब। फाइनेंशियल डेटर्स वो क्रेडिटर्स वो होते हैं जो कि फाइनेंशियली सपोर्ट करते हैं कंपनी को, जैसे कि लोन वगैरह देते हैं जो। Section eleven, who can not initiative, कौन इनिशिएटिव नहीं ले सकता, ठीक है। इफ पिटिशन इज क्वालिफाइड, अगर कोई डिस्क्वालीफाइड है इंसान अंडर सेक्शन ट्वेंटी नाइन ए तो फिर वो यहाँ पर नहीं आ सकता। If a company is already undergoing, अगर पहले से ही इसके ऊपर कोई चल रहा है कमेटी का एक्शन तो आप कैसे घुस सकते हो बीच में, आप नहीं कर सकते। If committee has just completed and twelve month are not yet covered, अगर आपका ये प्रोसेस जो है वो अभी अभी खत्म हुआ है कंपनी का तो आप जाके नहीं बोल सकते चालू करो, क्योंकि यार एक बार खत्म होता है प्रोसेस उसके बारह महीने तक शांति रहती है। शांति समारोह मनाते हैं हम बारह महीने का, ठीक है, तो बारह महीने तक आप नहीं जा सकते। When a creditor has himself guilty of non compliance of terms, अगर समझ लो कि कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, गलती दोनों साइड से है, ठीक है, आप खुद टर्म्स तो फॉलो नहीं किया और बोलो कंपनी पैसे नहीं दे रही, कंपनी पैसा नहीं दे रही, कंपनी पैसे नहीं दे रही। गाइस तुम अपना अपने तरफ का देख लो जरा, अपना तो देख लो कि तुम कितनी गलती की हो, ठीक है। If liquidation order is already come against the company and there is no scope of, अगर कंपनी खुद ही लिक्विडेशन में जा रही तो आप क्या कर सकते हो, तुम क्या करोगे जाके पिटीशन फाइल करके। गाइस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, चलो पढ़ लेते हैं फिर से एक और बार। अगर कोई इंसान डिस्क्वालीफाइड है ट्वेंटी नाइन ए में, अगर कंपनी पहले से ही प्रोसेस में चल रही है, प्रोसेस खत्म हुआ, बारह महीना कंप्लीट नहीं हुआ है, जो क्रेडिटर वो खुद ही गिल्टी फील कर रहा है और जो लिक्विडेटर है वो अभी कंपनी के खिलाफ, कंपनी के खिलाफ फाइल नहीं कर सकता क्योंकि कंपनी लिक्विडेशन में जा चुकी है। अब person is not eligible for applicant, resolution applicant कौन नहीं दे सकता, तो नॉट एलिजिबल रिजोल्यूशन एप्लीकेंट्स, ठीक है। तो देखो सबसे पहले अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट अगर होगा तो वो नहीं जा सकता। विटफुल डिफॉल्टर है बैंक, खुद खुद डिफॉल्टर है और कंपनी को बोल रहा है कि तू डिफॉल्टी है। Has a NPA account from last one year और मोर, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स इसको बोलते हैं, वो लोन अकाउंट है और अभी तक खुद तो दे नहीं रहे हो पैसा और दूसरे के पास आए हो, ठीक है, तो ये सब लोग नहीं आ सकते। Person convicted for two years और मोर फॉर स्पेसिफाई ऑफेंस, कोई स्पेसिफाई ऑफेंस है जिसके लिए तुम दो साल से कन्विक्टेड हो, ठीक है, और दो साल खत्म नहीं हुआ तुम्हारे अभी कन्विक्शन को, तो तुम नहीं आ सकते। Person convicted for seven years, सात साल से भी ज्यादा का कांड करके बैठो और बोल रहे हो कि कंपनी बंद करवाओ, मतलब बढ़िया है। उसके फिर two year has not expired, और फिर सेंटेंस मतलब छूटने के बाद भी ना दो साल उन लोग को, उन लोग की बात कोई नहीं सुनता, ठीक है, तो दो साल तक और। फिर अगर कोई डिस्क्वालीफाइड है डायरेक्टर बनने के लिए, किसी ने प्रोहिबिट किया है सेबी के रूल्स को, कोई प्रमोटर है, मैनेजर है, controller of a company which is preference preferential transaction, under valued transaction, executive credit transaction और डिफॉल्टर ट्रांजैक्शन टेक्स प्लेस। कोई पास्ट का प्रमोटर है और ऐसे फालतू के काम किया है, वो डिफॉल्ट ट्रांजैक्शंस किया है, तो वो नहीं आ सकता, ठीक है। A person who has given guarantee, company को गारंटी दिया था और ऑलरेडी आईबीसी चल रहा है उसके ऊपर, तो कैसे देगा यार, चल रहा है ना काम, रुको जाना, धीरज रखो जरा। Person who suffering from same issue, जो कि सेम इशू से सफर कर रहा है बट वो आउटसाइड इंडिया रहता है, तो नहीं आ सकता। Person connected to ineligible person, कोई इनएलिजिबल पर्सन से कनेक्शन में आ रहा है, उसके बाद समझ लो कि मैं इनएलिजिबल हूँ, तो मैं क्या कि मैं अपनी बहन को बोला जाना कंपनी से बोल कि पैसे देगी करके, तो वो, वो उसकी बात भी कोई नहीं सुनेगा क्योंकि मैं खुद इनएलिजिबल हूँ, तो फिर उसकी बात क्यों सुनेंगे, ठीक है। रिवीजन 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 कर लेते चलो। देखो सबसे पहले जो लोग कौन कौन नहीं आ सकता, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंस नहीं आ सकता, विथ फुल डिफॉल्टर नहीं आ सकता, एनपी अकाउंट वाला नहीं आ सकता, कन्विक्टेड फॉर टू इयर्स और सेवन इयर्स उसके कंप्लीट होने के बाद दो साल भी नहीं आ सकते, ठीक है। उसके बाद फिर डिस्क्वालीफाइड डायरेक्टर हो, प्रोहिबिट किया हो तुम सेबी की रेगुलेशंस को, पास्ट के कोई प्रमोटर डायरेक्टर हो जो डिफॉल्ट ट्रांजेक्शन्स किया है, कोई गारंटी दी हो कंपनी को जिसमें ऑलरेडी चल रहा है अपना आईबीसी, और उसके फिर पर्सन जो है वो सफरिंग कर रहा है ये स्पेसिफाई कुछ कुछ सेम चीज से, और आउटसाइड इंडिया है और इनएलिजिबल पर्सन अगर है तो, ठीक है। Process of initiative of financial creditors. Financial creditors are who wish to file petition and shall have following number of applications. ठीक है गाइस, प्रो, प्रोसेस देख लेते हैं अपन फाइनेंशियल क्रेडिटर कैसे जा सकता है। तो देखो फाइनेंशियल क्रेडिटर जो होता है ना, अगर उसको जाना है ना तो वो फाइल कर सकता है पिटीशन, ठीक है। अगर वो हंड्रेड हंड्रेड फाइनेंशियल क्रेडिटर है अगर उन लोग, या फिर वो लोग दस परसेंट है टोटल नंबर के, ठीक है गाइस, या तो हंड्रेड परसेंट हंड्रेड होने चाहिए नंबर में, हंड्रेड होना चाहिए, या तो ten percent of financial creditor in numbers. समझ लो कि अगर हंड्रेड टोटल फाइनेंशियल क्रेडिटर्स है, ठीक है, तो उसका टेन परसेंट कितना होगा, दस, तो कम से कम दस क्रेडिटर्स जाना चाहिए, या फिर सौ, मतलब अगर एक हज़ार है समझ लो, तो एक हज़ार में से अगर सौ लोग भी जाना चाहते हैं तो वो जा सकते हैं, विच एवर इज लोअर, ठीक है गाइस, लोअर याद रखना। नेक्स्ट है financial creditor who are real estate allottee are also eligible to apply. अगर वो लोग रियल एस्टेट अलॉटी है ना गाइस, तो भी वो लोग जा सकते हैं। और देखो सौ अलॉटी होना चाहिए, दस percent same to same whichever is lower, same face same same लगा देना, ठीक है। फिर financial creditor can be take place against company directly without giving any prior prior notice to the company. Financial creditors जो होते हैं ना वो अपने एक्शंस ले सकते हैं, ठीक है, विदाउट गिविंग प्रायर, बिना बिना कोई भी प्रायर नोटिस दिए, ठीक है, प्रायर नोटिस देने की जरूरत नहीं है।
बट uh, जो फाइनेंशियल क्रेडिटर होते हैं ना will have to purpose the name of some resolution of professional who will undertake और उनको कोई प्रोफेशनल की ज़रूरत रहती है जो उनकी प्रोसीडिंग को अंडरटेक करे। एनसीएलटी जो रहेगी वो जज करेगी कि जो पिटीशन है वो काम की है, मटेरियल है या नहीं है, not less than fourteen days, मतलब फोर्टीन डेज के अंदर अंदर वो बता देगी कि आपकी पिटीशन मतलब जारी हो रही है या नहीं हो रही है। एनसीएलटी जो वो रिजेक्ट भी कर सकती है आपकी पिटीशन को सात दिन के अंदर, और या फिर वो बोल सकती है कि रेक्टिफाई करके लाओ, जाओ रेक्टिफाई करके लाओ, ठीक है। और आपको सात दिन के अंदर अंदर ही रेक्टिफाई करके देना है। अगर वो रिजेक्ट करेगी ना तो वो आपको रीज़न देगी कि ये उसने रिजेक्ट किया है, कंपनी जो रहेगी वो डिफॉल्टर नहीं है, या फिर जो पिटीशन है वो रॉन्ग है, या जो पिटीशन है वो इनकम्प्लीट है, या तो फिर जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स है वो ट्रायल और डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स, ठीक है, इस अंडर, मतलब वो ट्रायल और डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग के अंडर है प्रोफेशनल, ये होगा, इस वजह से रिजेक्ट हो सकता है। और अगर जो पिटीशन है वो एक्सेप्ट हो जाती है तो इंसॉल्वेंसी चालू कर देंगे जिस दिन एक्सेप्ट हुई पिटीशन उसी दिन से, ठीक है गाइस। एक क्विक रिवीजन दे दूं मैं आप लोग को, चलो क्विक रिवीजन कर लेते हैं। देखो सबसे पहले मैंने आपको बताया है कि जो फाइनेंशियल क्रेडिटर वो लोग जा सकते हैं तो वो लोग सौ नंबर के होने चाहिए या तो फिर लोग दस परसेंट होने चाहिए टोटल नंबर के, whichever is lower, same to same है क्रेडिटर इनके ऊपर भी लागू होता है जो रियल स्टेट वाले होते हैं, ठीक है। जो क्रेडिटर्स होते हैं ना उन लोग को प्रायर नोटिस देने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो लोग प्रोफेशनल को हायर करके अपनी प्रोसीडिंग चालू करवा सकते हैं। एनसीएलटी को लोग पिटीशन फाइल करेंगे चौदह दिन के अंदर, सात दिन के अंदर वो अगर कुछ डिफॉल्ट होगा तो बता देगी आपको सात दिन का समय मिलेगा ठीक करने का। और अगर वो एक्सेप्ट भी कर सकती है, रिजेक्ट भी कर सकती है, रिजेक्ट करेगी अगर कुछ ग्राउंड्स हो सकते हैं, जैसे कंपनी डिफॉल्टर नहीं है, तुम्हारी जो पिटीशन है वही गलत है या वो इनकम्प्लीट है, या फिर जो तुम्हारा प्रोफेशनल्स है वो अंडर अंडर डिसिप्लिनरी और ट्रायल में है, या फिर जो पिटीशन है उसके जो पिटीशन रहेगी अगर वो एक्सेप्ट हो जाती तो उसी दिन से हम लोग मान लेंगे कि इंसॉल्वेंसी की प्रोसीडिंग स्टार्ट हो गई है। नेक्स्ट देखते हैं अपन initiative of insolvency resolution by operational creditor. अभी फाइनेंशियल पढ़ रहे थे, अब ऑपरेशनल्स पढ़ेंगे। तो गाइस देखो ऑपरेशनल क्रेडिटर मतलब होता है creditor in which requisition of goods and services, ठीक है, जो रिलेटेड होते हैं, ये रिलेटेड लिखा हुआ है, related to goods and services होते हैं जो क्रेडिटर्स, उसको बोलते हैं ऑपरेशनल क्रेडिटर। इनके पास कोई भी no authorise to approve NCLT directly, इनके पास कोई अथॉरिटी नहीं होती कि वो एनसीएलटी जा सके, ठीक है। तो उनके पास ना ten days, ten days demand notice to company without being petition can not be filed. दस दिन का उनको नोटिस देना पड़ता है, नोटिस देंगे अपन दस दिन का, और उसके बाद फिर अपन आ, जा सकते हैं, ठीक है। कहाँ जाएंगे अब, तो if a company neither neither pay और nor provide satisfactory reply NCLT can approach by the, उसके बाद अपन जा सकते हैं एनसीएलटी के पास अगर वो पे भी नहीं कर रही है और वो बता भी नहीं रही है कि रिप्लाई नहीं दे रही है, फॉर एग्जाम्पल इग्नोर कर रही है, तो उस केस पे अपन क्या करेंगे, अपन एनसीएलटी भग जाएंगे, ठीक है। नेम जो जो प्रोफेशनल रहेगा वो पिटीशन को, प्रोसीडिंग को आगे बढ़ाएगा, ठीक है। अगर जो पिटीशन है वो एक्सेप्ट हो जाती है तो इंसॉल्वेंसी उसी दिन से स्टार्ट हो जाएगी जिस दिन से पिटीशन का डेट एडमिशन, जो date of admission of petition, ठीक है। If a company does not admit, अगर वो एडमिट नहीं करती है, बोलती है ये मेरी लायबिलिटी नहीं है, और अगर वो एनसीएलटी एक्सेप्ट नहीं करती उस बात को, ठीक है, तो ऑपरेशनल, ऑपरेशनल क्रेडिटर है वो डिस्प्यूट रेज कर सकता है एनसीएलटी में, ठीक है। और such requirement of confirmation of liability does not apply in case of financial creditors. और ये वाली जो कंफर्मेशन वाली बात है ना वो फाइनेंशियल में नहीं होती, कंफर्मेशन जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ ऑपरेशनल में होती है। क्विक रिवीजन बता देती हूँ मैं फिर सबको एक बार कि देखो जो ऑपरेशनल क्रेडिटर्स होते हैं ना उन लोग डायरेक्टली एनसीएलटी नहीं जा सकते, इसीलिए वो लोग सबसे पहले कंपनी को नोटिस देते हैं दस दिन पहले, और अगर कंपनी उसका जवाब नहीं देती या फिर वो बोल देती है, अ, या तो वो जवाब नहीं देती या तो वो प-, पे नहीं कर रही है, तो उस केस में अपन एनसीएलटी जा सकते हैं। एनसीएलटी जब जाते हैं तो एनसीएलटी में अपन को प्रोफेशनल हायर करना पड़ता है जो कि हमारी पिटीशन को लेके जाता है आगे, और उसके बाद अगर वो एक्सेप्ट हो जाती है तो वो जिस दिन से एडमिशन हुआ है पिटीशन का वही दिन मान लिया जाता है। अगर जो कंपनी है वो, अ, एक, अम, एनसीएलटी कंपनी से पूछेगी कि क्या ये लोग सच बोल रहे हैं, अगर कंपनी बोल देती कि नहीं बोल रहे करके, तो फिर अपन फाइल कर सकते हैं फिर से, और ये वाला जो पॉइंट है वो फाइनेंशियल क्रेडिटर पे एप्लीकेबल नहीं होता है, ठीक है। उसमें कंपनी से नहीं पूछा जाता, उसमें ना ही कोई नोटिस दी जाती, बट ऑपरेशनल में दी जाती है और पूछा भी जाता है, ठीक है। अब section ten, uh, in, in initiative of corporation insolvency resolution, हाँ ये रहा, initiative, initiative of corporate insolvency resolution process by corporate debtor. Guys अभी अपन, अपन क्या पढ़ रहे थे, ऑपरे-, अ, ऑपरेशनल क्रेडिटर पढ़े, फाइनेंशियल क्रेडिटर पढ़े ना। अब अपन क्या पढ़ रहे हैं, कॉर्पोरेट डेटर। गाइस बहुत ध्यान से सुनना कि अभी तक जो हम पढ़ रहे थे ना उसमें एक इंडिविजुअल था जो परेशान था कंपनी से, तो वो क्या कर रहा था, जा रहा था, ठीक है। याद रखना कि अभी तक ऐसा अपन यहाँ पर मैं समझा देती हूँ, ये कंपनी है देखो, ठीक है, ये कंपनी है, इससे परेशान होके अभी तक इंडिविजुअल जो था वो कोर्ट जा रहा था, एनसीएलटी जा रहा था, एन नहीं यहाँ पे ऐसे करके एनसीएलटी जा रहा था। अब क्या है, ठीक है, नहीं दुखी बेचारा, ठीक है, ये कंपनी से परेशान था इसीलिए दुखी था करके एनसीएलटी जा रहा था। अब क्या है, अब जो पढ़ने वाले ना हम लोग, ये इसमें कॉर्पोरेट डेटर मतलब इसमें जो कंपनी है वो परेशान है, कंपनी परेशान है, हो सकता है किससे परेशान है, किसी से भी हो सकती है, देखते हैं आगे क्या है। देखो corporate debtor can itself file petition to NCLT for insolvency resolution, NCLT पर जाके रि-, अ, फाइल कर सकता है। Such petition can be filed only if company is pass special resolution, उसके लिए इसको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, ठीक है। फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट लगेगा, ठीक है, कॉपी ऑफ रिजोल्यूशन लगेगा, स्पेशल रिजोल्यूशन, उसके बाद फिर डिटेल लगेगी कि डिटेल लगेगी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स की, ठीक है। पिटीशन अपन चौदह दिन के अंदर फाइल कर सकते हैं, जो कि रिजेक्ट भी हो सकता है, एक्सेप्ट भी हो सकता है। सात दिन के अंदर डिफॉल्ट ठीक करने का मौका मिला जाएगा, ठीक है, खत्म। <laughs> रिवीजन करवा देती हूँ। अगर कोई कंपनी है वो खुद से परेशान है या किसी से भी परेशान है तो वह एनसीएलटी पे जाकर फाइल कर सकती है। एक स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा, ठीक है, उसके लिए अपन को बुक्स ऑफ अकाउंट चाहिए, स्पेशल रिजोल्यूशन चाहिए और हमको डिटेल चाहिए जो कि इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल बताएगा वो सब, ठीक है। चौदह दिन के अंदर हम जा सकते हैं, सात दिन के अंदर हमको मौका मिलेगा कि ठीक कर सकते हैं अगर डिफॉल्ट है तो। Section twelve, time limit for completion of insolvency resolution process, कितने दिन में, कितने दिन में कंप्लीट हो जाना चाहिए काम, रिजोल्यूशन कितने दिन में कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो देखते हैं। तो जो ये हमारा completion of insolvency resolution process, इसका शॉर्टकट ये है, ठीक है। Completion of insolvency resolution process should get completed within 180 days. जिस दिन प्रोसीडिंग चालू हुई है उस दिन से 180 डेज के अंदर खत्म हो जाना चाहिए। Such time period is extended to 90 more days. Guys ये एमसीक्यूज में आता है, इंपॉर्टेंट है, दोनों को मिला के 270 होता है, ठीक है। तो 180 डेज में खत्म हो जाना चाहिए, और ज्यादा चाहिए तो 90 डेज रख लो, पर 270 में तो खत्म हो ही जाना चाहिए। Such time prescribed extended to 90 days applied to professional upon the approval with the 66 majority of approve by NCLT. NCLT का अप्रूवल चाहिए जिसमें 66 मेजॉरिटी चाहिए हमको, 66% की majority. Such extension can be granted only once in a whole process. एक ही बार आपको ये एक्सटेंशन मिल सकता है, उसके बाद फिर कंप्लीटेड इन एनी केस, मतलब एकदम गिरी सी गिरी हालत में एक्सटेंशन के बाद भी 330 डेज में कंप्लीट हो ही जाना चाहिए आपका। 330 डेज से ज़्यादा तो बिल्कुल नहीं मिलेगा आपको टाइम। मतलब क्या हुआ, इसमें और 60 डेज ऐड कर लो, मतलब टोटल देखा जाए तो आपको टोटल डेज कितना मिला, 180 प्लस 150। देखो सबसे पहले आप ऐसे समझो, मैं दूसरा कलर पेन से समझाता हूँ आपको। सबसे पहले आपको मिला 180 डेज, आप एक्सटेंड कराए 90 डेज, उसके बाद फर्दर एक्सटेंड 60 डेज के लिए हो जाएगा, तो ये टोटल होगा 330। इससे ज़्यादा का एक्सटेंशन आपको कोई हालत में नहीं मिलेगा, मतलब आप कुछ भी कर लो, इससे ज़्यादा तो हो ही नहीं सकता। मिनिमम अगर आपको एमसीक्यूज में पूछता तो गाइस ये वाला आंसर लिखना है, और बोलेगा ना कि कंप्लीटेड एकदम एकदम लास्ट कंप्लीट कब तक हो जाना चाहिए, तो फिर ये वाला आंसर आएगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, अगर एक्सटेंशन पूछेगा तो यही वाला लिखना है आपको एग्जाम में, ठीक है। क्विक रिवीजन करवा देती हूँ। देखो सबसे पहले टाइम लिमिट दी 180 डेज प्लस 90 डेज का एक्सटेंशन हो सकता है, प्लस 60 डेज का एक्सटेंशन हो सकता है, टोटल 360। इसके लिए हमको 66% की मेजोरिटी का अप्रूवल चाहिए एनसीएलटी से। विड्रॉल ऑफ एप्लीकेशन एडमिटेड, कोई भी अगर अपन एप्लीकेशन डाले हैं उसको अपन विड्रॉ कर सकते हैं जब हमारे पास 90% मेजोरिटी हो हमारी कंपनी की और उसमें एग्री करे और एनसीएलटी अलाउ कर देगा कि ठीक है तुम निकाल लो, क्योंकि एनसीएलटी का तो काम कम हो रहा है ना, क्यों मना करेगा, ठीक है। तो विड्रॉ कर सकते हैं अगर 90% मेजोरिटी में अपना रिजोल्यूशन पास होता है तो। फिर मेमोरेंडम एंड पब्लिक अनाउंसमेंट्स, ठीक है।
मतलब जो मोराटोरियम जो होता है ना, उसका मतलब होता है कि डीले या सस्पेंड करना कोई भी एक्टिविटी को डीले करना मतलब ना स्टे ऑर्डर मान लो यार तुम इसको इजी टर्म्स में, ठीक है। For the purpose of legal proceeding it means stopping the legal proceedings, ठीक है, स्टे ऑर्डर ही बोलते हैं इसको, स्टे ऑर्डर। अपन स्टे ऑर्डर ला सकते हैं once the petition is admit. जैसी, जैसी ना पिटीशन चालू होती ना, एक पब्लिक अनाउंसमेंट किया जाता है उसके बाद, और उसके बाद अपॉइंटमेंट किया जाता है अपना ये इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स को, ठीक है। तो इसके लिए स्टे ऑर्डर ला सकते हैं, बट कब नहीं ला सकते, कैन नॉट हैपन, कब नहीं लाएगा, जब new case can not be filed, ठीक है, नया केस अब तक फाइल नहीं होगा। Existing case can not be carry forward, मतलब नया केस आ नहीं सकता, पुराना केस जा नहीं सकता आगे, ठीक है। Pending judgments can not be pronounce, जो भी जजमेंट पेंडिंग है उसको अपन प्रोनाउंस नहीं कर सकते। एसेट जो है वो ट्रांसफर या डिस्पोज ऑफ नहीं हो सकता, रिकवरी नहीं कर सकते अपन। और secure, security interest can not be created और क्लोज्ड, जो कि सरफेसी एक्ट में है ना, वो वाले इंटरेस्ट ना कि बन सकते हैं ना कि क्लोज हो सकते हैं। ये सार जो स्टे ऑर्डर है वो क्या होता है, होल प्रोसेस पीरियड में चलता है, मतलब एक बार स्टे लग गया तो स्टे हो जाता है वो, ठीक है। और उसके बाद फिर अपन या तो रिवाइवल कर लेते हैं या तो लिक्विडेशन कर लेते हैं, दोनों में से एक ही चीज़ हो सकता है। फिर जो स्टे, स्टे पीरियड रहता है वो एक्सक्लूड करता है the purpose of limiting by the law. अगर कोई लॉ लिमिट करता है कोई चीज़ को तो फिर उसको हटा देता है ना, स्टे ऑर्डर उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता है। से 3 years at date in the time of bare dates. During the period of stay order, uh, supply of essential commodity can not be interrupted. कोई भी एसेंशियल कमोडिटी का आना जाना चलते रहेगा और बिना नॉन अपॉन नॉन पेमेंट, बिना पेमेंट के भी एसेंशियल कमोडिटी तो आते जाते रहेगी। अ, जैसे कि लॉकडाउन में अपना जो सब्जी वब्जी था, दूध था, वो सब चल रहा था ना, वैसे ही मान लो आप, ठीक है। Licence permit, registration, quota, concession, clearance, grant, right given by the government. कोई भी रजिस्ट्रेशन, कोटा का कंसेशन, ग्रांट जो भी है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट दे सकती है और वो सस्पेंड भी कर सकती है। सब्जेक्ट की ये सब्जेक्ट रहेगा कि स्टे ऑर्डर लगा है, ठीक है। फिर से रिवीजन करवा देती हूँ। देखो स्टे ऑर्डर मतलब क्या होता है, मोरेटोरियम, जिसका मतलब होता है डीले करना या सस्पेंस कर देना एक्टिविटी बाय लॉ, ठीक है। इसमें क्या होता है कि अपन प्रोसीडिंग को स्टॉप कर देते हैं, वो जहाँ पर चल रही है वहीं पर। एक बार पिटीशन फाइल हो जाता है तो पब्लिक अनाउंसमेंट करता है और उसके बाद इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को हायर करते हैं। पर ये वाला जो, अ, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल वो काम ही नहीं कर पाएगा अगर क्या क्या अगर ये स्टे ऑर्डर लग जाता है तो, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, न्यू केस फाइल नहीं हो सकता, एग्जिस्टिंग केस जो रहता है वो कैरी फॉरवर्ड नहीं हो सकता, पेंडिंग कर देते हैं जजमेंट को, असेट को ट्रांसफर नहीं कर सकते, रिकवरी नहीं कर सकते, और कोई भी सिक्योरिटी इंटरेस्ट है सरफेसी एक्ट में वो सब भी नहीं कर सकते। ये अप्लाई होता है पूरी प्रोसीडिंग पीरियड पे, ठीक है। उसके बाद फिर, अ, उसके बाद फिर during supply of essential commodity चलते रहती है, कोई भी रजिस्ट्रेशन कोटा कंसेशन है तो वो गवर्नमेंट करती है।
Appointment and tenure of interim interim resolution professional. देखो अपॉइंटमेंट कैसे करते हैं और फिर उसको टेन्योर क्या रहता है उसका, ठीक है। तो जो इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल है वो दो टाइप के हो सकते हैं, पहला तो इंटरीम रहता है, दूसरा रिजोल्यूशन रहता है, ठीक है। तो देखो professional appoint by NCLT for doing initiative of, देखो ये काम चालू करने के लिए इनको हायर करना पड़ता है अपन को। उसके बाद जो अपॉइंट होता है ना बाय क्रेडिटर, एक क्रेडिटर से भी क्रेडिटर वाले लोग जो रहते हैं उन लोग भी एक को हायर कर सकते हैं अपना केस लड़ने के लिए। तुम मान लो यार ये तो वही होता है लॉयर टाइप का लग रहा है मुझे बिल्कुल, ठीक है। तो अपन लॉयर ले लेते हैं ताकि ना यार ईजी टर्म्स लेने से क्या होता है कि नहीं अपन को याद ज़्यादा रहता है और कनेक्ट कर पाते हैं अपन चीज़ों को, ठीक है। इसलिए मैं ईजी ईजी वर्ड बोल रही हूँ। लॉयर जो रहेगा, एक, एक लॉयर कौन अपॉइंट करेगा, एनसीएलटी करेगा, ठीक है, प्रोसीडिंग चालू करने के लिए। और एक लॉयर जो रहेगा वो क्रेडिटर अपॉइंट करेगा अपना अपने बातों को रखने के लिए, ठीक है। उसके बाद फिर appointed by NCLT on insolvency commencement the tenure of continue till the appointment to the resolution process. जब तक चलता रहेगा काम तब तक वो अपॉइंटेड रहेगा, ठीक है। इसमें कुछ रिवीजन लायक भी नहीं है, बकवास सा था, ठीक है। Management of affairs of corporate debtor by D R D R P from the date of his appointment power of a board and director stand suspended. Guys जो अपॉइंटमेंट हो जाता है ना, जब जब ये अपना चलता है डिस्प्यूट रिजोल्यूशन प्रोसेस जब तक चलता है ना तब तक डायरेक्टर का पावर जो रहता है वो सब सस्पेंड हो जाता है, ठीक है। सारे जो पावर्स है मैनेजमेंट के वो भी इनके हाथ में चले जाते हैं, प्रोफेशनल्स के हाथ में। जितने भी ऑफिसर्स, मैनेजर, एम्प्लॉयर्स है उन लोग को रिपोर्ट करना पड़ता है प्रोफेशनल्स को, ठीक है। जितने भी बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स है कंपनी के वो लोग एक्सेप्ट करते हैं इनका सिग्नेचर, ठीक है। ये ये लोग एक्सेस कर सकते थे सारे इन्फॉर्मेशन को और रिस्पॉन्सिबल रहते हैं जितनी लॉ ने इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, ठीक है। Management and affairs of corporate debtors by DRP, ठीक है। तो देखो फिर से बता रही हूँ, कॉर्पोरेट डेटर अगर है, ठीक है, तो बाय डीआरपी तो क्या रहेगा, देखो अपॉइंटमेंट और पावर जो भी डायरेक्टर के रहते हैं वो सस्पेंड हो जाते हैं। पावर जो मैनेजमेंट के वो एडमिनिस्टर करना पड़ता है, पावर ऑफिसर, मैनेजर और एम्प्लॉय जो है उन लोग रिपोर्ट करेंगे उसको, ठीक है। उसके बाद फिर जो बैंक्स है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर सिग्नेचर चलेगा, एक्सेस कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन। और जो ये लोग जो रहते हैं वो लोग कंप्लायंस करते हैं लॉ का और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहते हैं। ड्यूटीज, ड्यूटीज इंपॉर्टेंट है गाइस, ड्यूटीज देख लेते हैं। He will collect information regarding the company as follows: business operation for last two years, financial and operation payment of last two years, list of assets and liability on insolvency amendment date, commencement date. ठीक है, तो इंफॉर्मेशन गैदर करना उनका काम है। पिछले दो साल का ऑपरेशनल डिटेल, फाइनेंशियल डिटेल पिछले दो साल का, और list of assets and liability commencement date के दिन, ठीक है। फिर receive and verify all the claims, जितने भी क्रेडिटर के क्लेम्स है उसको रिसीव करना और वेरीफाई करना, ठीक है। इस्टेब्लिश करना एक कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स, मॉनिटर करना असेट्स एंड लायबिलिटी और मैनेज करना उनके ऑपरेशन को, फाइल करना उनकी इंफॉर्मेशन, कंट्रोल ले लेना असेट्स का जो कि कंपनी को बिलोंग करती है।
उसके बाद फिर परफॉर्म करना सारी ड्यूटीज़ जो कि उनकी ज़िम्मेदारी है करने की। Not so वैसे तो है इम्पोर्टेंट, चलो फिर से बता देती हूँ। ड्यूटीज़ अगर आ गया कि आईआरपी का क्या ड्यूटीज़ होता है, इंसॉल्वेंसी क्या था फुल फॉर्म, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स, ठीक है। इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल का ड्यूटी क्या होता है कि वो लोग क्या करते हैं, पिछले दो साल का दो साल का ऑपरेशन ले सकते हैं और फिर फाइनेंशियल डेट्स दो साल का देख सकते हैं, लिस्ट बनाते हैं असेट्स लायबिलिटी का, वेरीफाई करते हैं क्लेम्स ऑफ डेटर, कमेटी बनाते हैं उनका, मॉनिटर करते हैं एसेट्स को, इन्फॉर्मेशन निकलाते हैं, ठीक है, कंट्रोल ले लेते हैं कंपनी से उनके सामान के ऊपर से, और ड्यूटीज देखते हैं जो भी उनके बोर्ड में उनको बताया गया है। Personal to extend corporate to professionals. All the people belonging to the company, whether promoter, senior persons holding or any other person, will have to cooperate with professionals. Guys, cooperate करना पड़ता है सारे लोग को इनके साथ। Not so important. If they do not cooperate, may apply to NCLT. NCLT के इंस्ट्रक्शन का उल्लंघन किया जा रहा है ऐसा मान लिया जाता है अगर वो लोग बात नहीं मानते तो। Management of operation of corporate debtor as going concern. Guys, going concern ये क्वेश्चन आया था एमसीक्यूज में कि गोइंग कंसर्न मान लिया जाता है, ऐसा नहीं है कि लिक्विडेशन हो रहा है तो अपन मान लेंगे यार लिक्विडेट हो जाएगा करके, गोइंग कंसर्न ही मानते रहेंगे, ठीक है। तो जो प्रोफेशनल्स है वो सारे एक्शंस लेते हैं जो कि गोइंग कंसर्न ऑफ कंपनी के लिए नेसेसरीज होते हैं, ठीक है। They can even include the appointment, entering to various contract, जो भी कॉन्ट्रैक्ट में लेते हैं वो सबको भी उन लोग ध्यान में रखते हैं, और जो भी एक्शन लेते हैं उन लोग ये मानते हुए चलते हैं कि ये कंपनी जो रहेगी वो गोइंग कंसर्न रहेगी और उनके मेमोरेंडम और आर्टिकल के हिसाब से ही लिया जाता है, ठीक है। रिवीजन करवा देती हूँ। देखो, जो कंपनी रहती है उसको अपन मानेंगे गोइंग कंसर्न में है और उसको मेंटेन करते हुए ही सारे एक्शंस लिए जाएँगे। अपॉइंटमेंट डायरेक्टर और जो भी अपॉइंटमेंट होता है वो सब, और जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो सब भी यही बात में ध्यान रखते हुए चलते हैं और आर्टिकल और मेमोरेंडम का भी ध्यान रखते हैं। Committee of creditors. Committee of creditor means committee of financial creditor only, जहाँ पे सारे क्रेडिटर रहेंगे उसी को तो बोलेंगे ना कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स, ठीक है। All the decisions of COC shall be taken by simple majority. Committee of creditors का जो डिसीजन है वो 51% जिसका तरफ रहता है वो ले लिया जाता है। If financial creditor is himself related to the company he can not participate. अगर वो खुद ही फाइनेंशियल क्रेडिटर है तो वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता।
COC is actually the directing agency का ये एक डायरेक्टिंग एजेंसी है, ठीक है, जो कि अप्रूव करती है एवरी सिंगल अफेयर्स को, ठीक है। और सीओसी वो जो अपॉइंट करेगी रिकन्सिलेशन प्रोफेशनल को, ठीक है गाइस। देख लेते हैं सीओसी के बारे में। अगर शॉर्ट नोट आ गया तो क्या लिखोगे? सी सी सीओसी एक कम्युनिटी होती है, इसमें 51% जिसका तरफ रहता है वो उसकी तरफ वोट चले जाता है। अगर तुम फाइनेंशियल क्रेडिटर खुद हो तो तुम वोट नहीं कर सकते। और सीओसी जो रहेगी वो डायरेक्ट करती है एजेंसीज को और वो अपॉइंट करती है प्रोफेशनल्स को, ठीक है। उसके बाद फिर रिलेटेड पार्टी का डेफिनेशन समझाने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं रीड कर रही हूँ बस। Director, partner, LLP related to director, KMP, private company जिसमें 2% से ज़्यादा शेयर कैपिटल हो डायरेक्टर के पास, होल्डिंग कंपनी 1% कंपनी जिसका 2% से ज़्यादा वोटिंग पावर हो, और company having 2 common directors. Appointment of, uh, uh, reconciliation, resolution, resolution, I am so sorry, appointment of resolution profess, जो जो यहाँ पे कट कर दे। अपॉइंटमेंट ऑफ रिसोल्यूशन प्रोफेशनल्स, ठीक है। तो आप first meeting of COC shall be held within 7 days of establishment, ठीक है। पहली मीटिंग कब रखेंगे? 7 दिन के अंदर रखेंगे एस्टैब्लिशमेंट के। COC will appoint resolution professor professionals in this first meeting. First meeting में सीओसी अपॉइंट करेगा ये प्रोफेशनल को, ठीक है, जो कि अपॉइंट होता है, uh, majority of 66%। If COC decide to continue, अगर वो कंटिन्यू करना चाहती है प्रोफेशनल के साथ, तो फिर वो इन्फॉर्म करेगी कंपनी को और एनसीएलटी को। जो सीओसी है वो डिसाइड या रिप्लेस कर सकती है कि उसको कौन सा प्रोफेशनल पसंद है। आईबीसीआई जो है मतलब बोर्ड, ठीक है, has raise the confirmation, the confirmation करेंगे 10 दिन के अंदर, और फिर जो प्रोफेशनल है उसको रखेंगे राइटिंग में देकर, ऐसा ऐसा करके लिखेंगे आपको रखना चाहते हैं हम, प्लीज़ आ जाइए, समझे, ठीक है। शॉर्ट में बता देती हूँ। अपॉइंटमेंट ऑफ रिजोल्यूशन प्रोफेशनल, ठीक है। आफ्टर हम जब सीओसी मिल जाएगी तो 7 दिन के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के उनको रखना पड़ेगा। उनको रखने के लिए फर्स्ट मीटिंग ऑर्गेनाइज की जाती है जिसमें 66% जिसकी तरफ जाएगा उनको रख लेंगे। उसके बाद फिर जो अगर वो पुराने के साथ कंटिन्यू करना चाहती है, जो कि, अ, पहले अपन प्रोफेशनल रखे थे, तो वो कंपनी और एनसीएलटी को बता सकती है या फिर रिप्लेस कर सकती है। 10 दिन के द-, अंदर बोर्ड कंफर्म करेगी और राइटिंग में उनको कंसेंट देंगे। Resolution professional to be conducted, ठीक है, कंडक्ट करेगा रिजोल्यूशन प्रोफेशनल। क्या कंडक्ट करेगा? आई सी I R P, ठीक है, इन गुड फेथ, मतलब वो कंडक्ट करेंगे गुड फेथ पे, ठीक है। If resolution plan is not yet made, अगर अभी तक रिजोल्यूशन प्लान नहीं बना है तो फिर कंपनी जो रहेगी वो नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटर की तरह चलेगी।
अगर प्रोफेशनल जो है वो एक्सरसाइज करता है as per the powers and duties जो कि एक्ट में दी गई उसके हिसाब से, इट डज नॉट, बकवास पॉइंट गाइस, इसमें से क्वेश्चन नहीं आ सकता। नेक्स्ट पॉइंट पड़ता है मीटिंग ऑफ सीओसी। सीओसी का मीटिंग में क्या होगा, मीट करेंगे लोग इलेक्ट्रॉनिक मीन से, ठीक है। मीटिंग जो रहेगी वो कंडक्ट बाय जो प्रोफेशनल रहेगा वो कंडक्ट करेगा। जनरली जो फाइनेंशियल क्रेडिटर रहते हैं वो ही नोटिस देते हैं मीटिंग की। कैसे देंगे, सबसे पहले member suspend board of director, ठीक है। फिर operational creditor only if there is due और टेन परसेंट से ज़्यादा टोटल में होगा तब जाके उन लोग ये ऑपरेशनल क्रेडिटर्स को अपन, अ, बता सकते हैं। Even if suspended board of director and operational creditor are called for the meeting they can not participate. और अगर उसके बाद भी उन लोग बुला लेते हैं तो फिर उन लोग पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ठीक है। Any pers-, any member of COC can appoint insolvency professionals, वो लोग किसी भी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को अपॉइंट कर सकते हैं। फीस जो रहेगी उनकी वो, अ, बॉन्ड करेंगे क्रेडिटर हिमसेल्फ, ठीक है। और फिर, अ, मेंबर जो रहेंगे वो लोग रिकॉर्ड करेंगे मीटिंग्स, मीटिंग्स मतलब मीटिंग, सॉरी मेंबर बोल रही थी, मीटिंग्स का जो मिनट्स बुक बनेगा। गाइस नॉट सो इंपॉर्टेंट है ये भी, बट फिर भी पढ़े हैं तो एक बार बता देती हूँ। मीटिंग में ऐसा आ नहीं सकता क्योंकि एग्जाम में इतना कुछ आने को ये क्यों आएगा, ठीक है। नॉट सो इंपॉर्टेंट, मुझे बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा इसको पढ़ाने में। चलो अपन कुछ अच्छा पढ़ते हैं। ड्यूटीज़ ऑफ ड्यूटी आ सकता है, ड्यूटी अच्छी चीज़ होती है। देखो ड्यूटी अपन देखते हैं प्रोफेशनल ड्यूटी क्या क्या होती है। आप अगर आप बन गए प्रोफेशनल तो क्या बन, क्या क्या ड्यूटी रहेगी आपकी, कि आप प्रिजर्व करोगे, प्रोटेक्ट करोगे वो सारे एसेट जो कि आपने अभी बिजनेस ऑपरेशन के दौरान लिए हैं, ठीक है। उसको प्रोटेक्ट करने का और प्रिजर्व करने की जिम्मेदारी आपकी है। आप क्या करोगे, take immediate custody and control over all assets including business record. सारी चीज़ का कस्टडी आप लोगे तो आपके कंट्रोल पे रहेगा बिजनेस रिकॉर्ड्स, वो सबका ध्यान आपको रखना है। Represent and act on behalf of company, आप रिप्रेजेंट करोगे और उनके बिहाफ में काम करोगे with third party, third party के साथ। Exercise rights for benefit of company in judiciary, quasi judiciary और आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग्स, ठीक है। Raise in interim finance subject to the approval of committee, raise कर सकते हो इंटरिम फाइनेंस, बट वो उसके लिए अप्रूवल चाहिए रहेगा आपको कमेटी का। उसके बाद फिर अपॉइंट कर सकते हो अकाउंटेंट, लीगल प्रैक्टिशनर, कोई सा भी मेंटेन करना पड़ेगा, अपडेट करना पड़ेगा क्लेम की लिस्ट को, ठीक है। फिर आपको मीटिंग अटेंड करना पड़ेगा सारी जो कि सीओसी की होती है, ठीक है। फिर इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम प्रिपेयर करना पड़ेगा, इनवाइट करोगे आप प्रोस्पेक्टिव रिजोल्यूशन एप्लीकेंट्स को, आपको, अ, प्रेजेंट रहना पड़ेगा सारे प्लान्स जब रिजोल्यूशन पास होता है तब। आप कोई भी ट्रांजेक्शन को अवॉइडेंस ऑफ ट्रांजेक्शन, अगर आपको फाइल करना पड़ेगा एप्लीकेशन अगर आप कोई ट्रांजेक्शन को अवॉइड करते हो तो। Such other action as may be specified, और कुछ स्पेसिफाइड है तो वो सब भी।
ठीक है, क्विक रिवीजन करवा देती हूँ जो पढ़े अभी। देखो ड्यूटी ऑफ, अ, प्रोफेशनल का क्या होता है कि प्रिजर्व करे, प्रोटेक्ट करे एसेट्स को, इमीडिएट कस्टडी कंट्रोल करे, जी जो जिसका भी सामान है वो सबको संभाल के रखे, और उसके बाद फिर, अ, रिप्रेजेंट करे on behalf of company third party को, ठीक है। उसके बाद क्या करेगा, अप्रूव करेगा कमेटी के क्रेडिटर्स को जो भी फाइनेंस इंटरिम फाइनेंस चाहिए होगा, ठीक है। फिर अपॉइंट करता है अकाउंटेंट लीगल के लिए, जो भी मतलब लोगों की ज़रूरत है वो अपॉइंट करेगा, ठीक है। उसके बाद फिर मेंटेन और अपडेट करता है सारे क्लेम्स को, मीटिंग्स को अटेंड करता है और कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स की प्रिपेयर करता है इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम्स, ठीक है। फिर इनवाइट करता है प्रोस्पेक्टिव एलिजिबल रिजोल्यूशन के एप्लीकेंट्स जो भी हैं उनको, मतलब जिनके लिए रिजोल्यूशन पास करना ज़रूरी है उन लोगों को इनवाइट करेगा। फिर सारे प्लान्स बनाएगा, फिर अवॉइड करेगा, अगर कोई ट्रांजेक्शन अवॉइड करता है तो उसके लिए एप्लीकेशन देगा और other matter as may be prescribed. Section 25A rights and duties of authorised representative of financial creditor. Financial creditor को जो ऑथराइजली रिप्रेजेंट करेगा उसकी राइट्स एंड ड्यूटीज पढ़ रहा है अब अपन, ठीक है guys. Financial creditor can be appoint their authorised. Financial creditor अपने अपॉइंट कर सकते हैं, common sense. One of the creditor can not appoint more than one authorise representative, but one authorise representative can represent more than one. Guys एक अगर आप एक इंसान हो तो आपको एक ही जन रिप्रेजेंट कर सकता है, बट जो ये एक इंसान रिप्रेजेंट कर रहा है वो एक के साथ और, और लोगों को भी रिप्रेजेंट कर सकता है, ठीक है। ये पॉइंट लिखा है। फिर next, if it is happen representative will cast more than one vote, it is more than one capacity. If it is happen मतलब अगर ऐसा होता है कि representative will cast more than one, अगर एक इंसान ही बहुत सारे लोगों के तरफ से रिप्रेजेंट कर रहा है तो वो एक से ज़्यादा वोट कर सकता है उन सबकी कैपेसिटी के हिसाब से। उसके बाद फिर authorised representative will always act in good faith, वो हमेशा अच्छे फेथ पे काम करेगा। प्रायर इंटीमेशन देना पड़ेगा अपन को सीओसी अगर रिप्रेजेंटेशन करते कुछ फाइनेंशियल क्रेडिटर्स तो। हाँ, authorised representative always act as instructions, जो फाइनेंशियल क्रेडिटर बोलेगा उनके ही इशारों की पुतली रहेगी ये, नाचती हुई पुतली ना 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 ऐसा, ठीक है। तो मैं शॉर्ट में बता देती हूँ कि मैंने क्या बताया अभी कॉमेडी वे से, ठीक है। देखो यार ऐसा होगा, बताओ कैसे है। देखो सबसे पहले जो फाइनेंशियल क्रेडिटर्स होगा ना वो ऑथराइज होना चाहिए। एक इंसान एक ही को अपॉइंट कर सकता है, बट जो अपॉइंटेड है वो बहुत सारे लोग को रिप्रेजेंट कर सकता है, ठीक है। फिर जो रह, अगर वो, अ, बहुत सारे लोग को रिप्रेजेंट करता है तो वो बहुत सारा वोट कर सकता है। ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव जो रहेगा वो गुड फेथ पे काम करेगा, ठीक है। उसके बाद फिर वो नेसेसरी जो भी, अ, जो भी नेसेसरी स्टेप्स रहेंगे वो सब लेगा, जो उसके लिए इंटीमेशन देने पड़ेगा सीओसी को, और जो भी वो लोग एक्ट करते हैं उसका जो इंस्ट्रक्शंस रहेगा ना वो कौन देगा, क्रेडिटर्स उनको इंस्ट्रक्शंस देंगे, वही काम करेगा वो सिर्फ। नेक्स्ट एप्लीकेशन फॉर अवॉइडेंस, अगर कोई अवॉइडेंस करता है अपने ट्रांजैक्शन का तो मैंने बताया था ना एप्लीकेशन देना पड़ता है, जो कि प्रोसीडिंग को अफेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है।
तो आ, जो अपना प्रोफेशनल रहता है can cancel any transaction or conduct done by the company before intimating CIRP ठीक है मतलब जो अपना प्रोफेशनल रहेगा ना वो कैंसिल कर सकता है कोई भी ट्रांजैक्शन को बट उसको ना बिफोर उसको इंटीमेट करना पड़ेगा इनको। However the can not take can take approval of NCLT और या तो वो एनसीएलटी का अप्रूवल ले सकता है, ठीक है, या तो वो सीआईआरपी को बता दे या तो फिर वो अप्रूवल ले ले एनसीएलटी का, दो ही ऑप्शन है उसके पास, फिर वो अवॉइड कर सकता है। This avoidance can be done when the transaction is not in good faith और कब करेंगे? जब गुड फेथ पे ना हो तब करेंगे। और it is no no more beneficial for the company या फिर वो बेनिफिशियल ही नहीं कंपनी के लिए तो। कब कब कर सकते हैं? देखो, सबसे पहले अपन को सीआईआरपी का अप्रूवल लेना पड़ेगा। सॉरी उनको बताना पड़ेगा और एनसीएलटी का अप्रूवल लेना पड़ेगा। दोनों बात अलग होती है। यहाँ पर अपन पूछ रहे हैं, यहाँ पर हम बता रहे हैं, ठीक है? और गुड फेथ पे अगर होगा तो अच्छी बात है और कंपनी को नुकसानदेह नहीं होना चाहिए मतलब बेनिफिशियल अब वो बेनिफिशियल ही नहीं रहा तो उसको हटा दो यार, फालतू में क्या रखें। फिर replacement of RP by COC COC जो है मतलब कमेटी ऑफ़ क्रेडिटर्स जो है वो क्या करे रिप्लेस कर रही है अपने उसको रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेशनल को हटा रही है रिप्लेस कर रही है। कब करेगी? उसके पास फुल अथॉरिटी है कि वो रिमूव कर सकती है बाय मेजोरिटी ऑफ़ 66 परसेंट अपन पढ़ चुके सौ बार, ठीक है? इसके लिए हमको कोई भी अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग अपॉइंट कर सकते हैं only after the approval of IB मतलब बोर्ड और एनसीएलटी के अप्रूवल लेने के बाद ही अपॉइंट कर सकते हैं। निकालने के लिए अपॉइंट अप्रूवल नहीं चाहिए बट लाने के लिए अप्रूवल चाहिए। Prior approval of CAC for for certain act by RP कोई कोई चीज़ के लिए अप्रूवल लेना पड़ता है, जैसे कि रेस करना है अगर फंड हमको बियॉन्ड द लिमिट ठीक है क्रिएट करना है कोई इंटरेस्ट किसी एसेट पे, ठीक है, और अगर कोई चेंज करना है अपन को स्ट्रक्चर ऑफ़ कैपिटल अगर कोई रिकॉर्डिंग करना है ओनरशिप ऑफ़ ट्रांसफ़र की issue of instructions to the bank and financial institute beyond the particular limit specified by the COC मतलब कोई ऐसा इंस्ट्रक्शन इशू करना है बैंक को या फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को जो कि लिमिट से बाहर है, ठीक है? अंडरटेक करना है कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को या तो मेमोरेंडम या आर्टिकल को अमेंड करना है, ठीक है? कोई डेलीगेट करना है अपनी किसी अथॉरिटी को किसी और को मतलब अपना काम किसी और को देना, डिस्पोज करना है शेयर को, मेक करना है कोई चेंजेस इन मैनेजमेंट, ट्रांसफ़र करना है कोई मटेरियल कॉन्ट्रैक्ट किसी और को, कोई भी चेंजेस करना है अपॉइंटमेंट ऑफ किसी भी पर्सन को सीओसी के, मेक कोई भी अपने को कॉन्ट्रैक्ट बनाना है ऑडिटर के साथ, या फिर कोई इनवाइट करना है किसी रिजोल्यूशन को कंपनी की, तो फिर इन सब के लिए अप्रूवल लेना पड़ता है। बिना अप्रूवल के आप ये सब काम नहीं कर सकते। Generally RP does everything to protect the company. जो पर्सन, जो आप सोचो ना आपके बिहाफ में आप किसी लॉयर को रखे हो तो आपके लिए तो लड़ रहा है ना, तो आपका ही तो ध्यान रखेगा, तो वो आपको ही प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है। वो सारी एक्टिविटी कंडक्ट करेगा आफ्टर 66 अप्रूवल। ये सारे काम के लिए ना उसको 66% वाला अप्रूवल चाहिए, ठीक है। तो फिर से मैं आपको एक बार रिकॉल करवा देती हूँ, ठीक है। जल्दी जल्दी करेंगे, 1 2 3 स्टार्ट।
रेज करेंगे finance beyond the limit, asset को कोई अपना इंटरेस्ट देंगे, ठीक है। उसके फिर कैपिटल स्ट्रक्चर में चेंजेस लाएँगे, कोई ओनरशिप का रिकॉर्डिंग करेंगे, चेंजेस करेंगे, ठीक है। फिर अपना जो लिमिट से बाहर अपन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से या बैंक से कुछ काम करेंगे, कोई रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन करेंगे, मेमोरेंडम आर्टिकल को अमेंडमेंट करेंगे, डेलीगेट करेंगे कोई अथॉरिटी या फिर डिस्पोज कर देंगे अपने शेयर्स, कोई चेंजेस लाएँगे मैनेजमेंट में, मटेरियल कॉन्ट्रैक्ट में चेंजेस करेंगे, अपॉइंटमेंट करेंगे किसी पर्सन का या फिर ऑडिटर के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे या फिर कोई इनवाइट करेंगे कोई रेजोल्यूशन कंपनी में। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन प्रिपरेशन ऑफ इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम। देखो जो रिलेटेड जो अपना रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेशनल्स रहेगा ना वो प्रिपेयर करता है, ठीक है। उसका फॉर्मेट जो है वो बोर्ड बताती है, ठीक है। इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम जो रहेगा वो डिटेल रखेगा, ठीक है, financial position of a company के बारे में, और फिर रिजोल्यूशन प्लान्स बताएगा। इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम जो रहेगा वो खुद बनाता है और वो अथोराइज करता है किसी एप्लीकेंट को, ठीक, या तो वो खुद बना सकता है वो या तो किसी को अथॉरिटी दे सकता है। और resolution applicant means a person to whom submit the resolution plan, और वो रिजोल्यूशन एप्लीकेंट का मतलब होता है कि वो इंसान जो सबमिट करे रिजोल्यूशन प्लान, ठीक है। तो मैं फिर से रिकॉल करवा देती हूँ। सबसे पहले रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन नहीं यार कौन था, रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेशनल्स जो रहते हैं उन लोग बनाते हैं इंफॉर्मेशन मेमोरेंडम को, वो लोग डिटेल बताते हैं अपनी कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट के हिसाब से, मतलब पोजीशन बताते हैं, वो खुद ही बनाते हैं या वो किसी को अथोराइज कर सकते हैं इस चीज़ को बनाने के लिए। Submission and approval of resolution plan, अब submission and approval of resolution plan पढ़ रहे हैं, या तो वो खुद या फिर वो एप्लीकेंट ये रिजोल्यूशन प्लान बना सकते हैं, ठीक है। Resolution applicant should also submit the affidavit that he is eligible under section 29A। उसको एक एफिडेविट में बताना पड़ेगा कि मैं एलिजिबल हूँ ये काम करने के लिए। उसके बाद फिर जो रिप्रेजेंटेटिव प्रोफेशनल रहेगा वो एग्जामिन करता है हर प्लान को जो कि उसको रिसीव हुआ है उसके एप्लीकेंट से, ठीक है, और प्रोवाइड करेगा पहली चीज़ की provided that the payment of a cost of its in priority over the debt, debt की डेट के मुकाबले इस सी आई सी I R P को प्रायोरिटाइज किया गया हो, वो ये चीज़ का ध्यान रखेगा। उसके बाद फिर प्रोवाइड करेगा कि जो पेमेंट है operational creditor and financial creditor का, वो do not give their consent to the plan, may may not give, provide for the payment of operational creditor and their financial creditor who may not give their consent to the plan. उसके फिर देखेगा कि कौन-कौन लोग कंसेंट नहीं दिए इस प्लान पे, ठीक है। फिर प्रोवाइड करेगा कि जो management of a company after the approval, वो देख वो चाहेगा कि जो मैनेजमेंट है ना, मैनेजमेंट वो अप्रूव कर दे इस प्लान को, फिर इम्प्लीमेंट करेगा, सुपरवाइज करेगा प्लान को, फिर कोई भी चीज़ का कंट्रवेंशन नहीं कर सकता, उसके बाद फिर रिक्वायरमेंट फुलफिल करेगा।
आई होप आप लोग को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। वैसे इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैप्टर तो है, बट कुछ कुछ सेक्शन है इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते। चैप्टर इंपॉर्टेंस का ये मतलब नहीं कि सारे सेक्शन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बट बट बताना पढ़ना है, बताना मेरी जिम्मेदारी है, पढ़ना आपकी जिम्मेदारी, तो हम दोनों को हमारी ड्यूटी निभानी है, ठीक है। देखो यार रिजोल्यूशन प्लान इजी सा है, फालतू में आ जाएगा एग्जाम में, गलत हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगता ना, इसलिए अच्छे से बता देती हूँ मैं। रिजोल्यूशन प्लान जो रहता है वो या तो आरपी या तो उसका एप्लीकेंट कोई भी बना सकता है। उसके बाद फिर अगर वो एप्लीकेंट बनाता है तो फिर उसको एफिडेविट में बताना पड़ता है कि मैं एलिजिबल हूँ। उसके बाद जो प्लान रहेगा वो रिसीव होता है, ठीक है। उसमें प्रोवाइडेड रहता है कि जो पेमेंट है कॉस्ट की उसको प्रायोरिटाइज किया गया हो कि सी I R P को सबसे पहले रखो, बाकी डेट को बाद में। उसके बाद फिर जो लोग अभी तक प्लान को एक्सेप्ट नहीं कर पाए हैं उनके बारे में देखेगा कि क्या प्रॉब्लम है उनको। फिर जो मैनेजमेंट है उससे चाहेगा कि वो अप्रूव कर दे, उसको इम्प्लीमेंट करेगा, सुपरवाइज करेगा प्लान को। उसके फिर ध्यान देगा कि वो बिल्कुल भी कंट्रावेंट ना करे किसी प्रोविजंस को, और सारे रिक्वायरमेंट अपने को फुलफिल करना ही है बोर्ड की। <coughs> उसके बाद फिर some cost to be incurred without which process can not be further. कुछ कॉस्ट लगता है यार इस सब काम में, जो प्लान बना रहा है वो भी तो लेगा ना पैसे, तो जो भी पैसे लगते हैं वो थोड़े बहुत लगते हैं, उठाना ही पड़ता है। Insolvency resolution process cost involve the following expense. अब क्या क्या खर्चा लगता है पूछोगे आप, इंपॉर्टेंट है ये, क्या क्या खर्चा लगता है तो देख लेते हैं। Amount of interim finance required, interim finance ही हमको, ठीक है। उसके बाद फिर arrange interim finance, same same point है, ठीक है। फिर फीस देंगे अपन लोग की, मैं तो पहले ही बोली थी उनकी फीस लगती करके, ठीक है। फिर रन करेंगे अपन बिजनेस, तो बिजनेस रन करने के लिए पैसे चाहिए, गवर्नमेंट को फीस देने के लिए पैसे चाहिए, और भी कुछ खर्चे लग सकते हैं। तो देखो इंटरिम फाइनेंस का पहला खर्चा है, उसके बाद फीस दूसरा खर्चा है, रन करेंगे बिजनेस तीसरा खर्चा, गवर्नमेंट को फीस देंगे चौथा खर्चा, और कुछ भी और हो सकता है। Approval of resolution plan by NCLT, NCLT का अप्रूवल लगता है, मैं बताई थी ना आपको, एनसीएलटी से अप्रूवल लेते करके। तो देखो NCLT will satisfied self that the plan can be effective implemented. ऐसे नहीं कि तुम बस बना के रख लियो प्लान, इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट भी करना पड़ेगा। Resolution plan approve by the NCLT be binding to everyone, सबके ऊपर लागू होता है ये। ऐसे नहीं कि मैं तो अप्रूवल नहीं दी थी, मेरे को एप्लीकेबल नहीं होगा करके, ऐसा नहीं होता, सबके ऊपर होगा। फिर from the date of approval, जिस दिन अप्रूवल हुआ है उस दिन से लेके स्टे ऑर्डर तक, इसका मतलब स्टे ऑर्डर होता है, मैंने आपको बताया था ना, stay order stand cancelled and board of director are reinstalled. मतलब अगर ये अप्रूवल मिल जाता है तो मान लिया जाएगा कि स्टे ऑर्डर कैंसिल हो चुका और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को फिर से अपना काम शुरू करना है। अपील, अपील कर सकते हैं अपन। कोई भी पर्सन अगर एग्री नहीं होता रिजोल्यूशन प्लान से तो वो एनसीएलटी को जाके बोल सकता है मेरे को नहीं पसंद आ रहा है, और एनसीएलटी बात नहीं मानेगी तो एनसीएएलटी को बता देगा जाके। इंटीमेशन ऑफ लिक्विडेशन, अगर रिजोल्यूशन प्लान एक्सेप्ट नहीं होता एनसीएलटी को, either because of difficulties in implementation, ठीक है, या फिर because it's not in good faith, तो फिर वो order liquidation can be ordered. मतलब बोल रहा है कि अगर ये आपका प्लान जो है वो कुछ मज़ेदार नहीं है, या फिर मज़ेदार इन द सेंस वो बहुत मुश्किल हो रहा है इम्प्लीमेंट करने में, या फिर वो गुड फेथ पे नहीं है, तो एनसीएलटी बोल सकती है जब बकवास बंद करो, चुपचाप जाके कंपनी बंद करो, बंद करो। ऐसे आ सकता है एग्जाम में कौन से दो कारण जिसकी वजह से कंपनी बंद हो सकती है, तो difficult to implement the plan and second one is कि, उम, क्या था, गुड फेथ पे नहीं है। Liquidation section double three, initiative of liquidation. Guys आपको मैं बताना चाहती हूँ कि लिक्विडेशन कैसे स्टार्ट होता है। तो देखो सबसे पहले क्या होता है कि रिजोल्यूशन प्लान बनता है एक ठोक, ठीक है, वो अगर सबमिट ही नहीं किया आपने एनसीएलटी को तो एनसीएलटी सीधा बोल देता है जाओ लिक्विडेशन में, लिक्विडेशन में जाओ। लिक्विडेशन एक सोल्यूशन है इटसेल्फ, ठीक है, जो कि वर्किंग भी नहीं हो सकता कभी-कभी। इफ लिक्विडेशन इज ऑर्डर्ड, अगर एक बार लिक्विडेशन ऑर्डर हो जाता है तो उसके बाद कोई भी legal proceeding initiative by company उसके अगेंस्ट में नहीं हो सकती, ठीक है। However, the legal proceeding can be initiative after approval of NCLT. NCLT approve कर देगा तो उसके बाद करवा सकते हो। If a liquidation result in closure, अगर क्लोज कर देते कंपनी को तो फिर जितने भी ऑफिशियल एम्प्लॉइज है वो डीम टू बी डिस्चार्ज मान लिया जाएगा कि लोग डिस्चार्ज हो गए हैं। If liquidator decide to continue the business, अगर लिक्विडेटर चाहता है कि कंटिन्यू हो बिजनेस तो एम्प्लॉय जो रहेंगे उन लोग डीम टू बी कंटिन्यू मान लिया जाएगा। कुछ भी मान लो यार, क्या जा रहा है, ऐसा नहीं होता है, कॉमन सेंस लगाओ सब समझ में आ जाएगा। देखो सबसे पहले क्या होगा, रिजोल्यूशन अगर, अ, रिजोल्यूशन प्लान जो रहेगा वो पास ना मतलब नहीं दिया आपने एनसीएलटी को तो एनसीएलटी ऑर्डर करेगा जाओ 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 खत्म कर दो इस कंपनी को, ठीक है। कंपनी को खत्म करना एकमात्र सोल्यूशन नहीं होता, कोई भी लीगल प्रोसीडिंग्स है तो कंपनी खत्म होने के बाद नहीं मानी जाएगी। अगर उसको मनवाना है तो एनसीएलटी की अप्रूवल ले लो। बिजनेस जैसे ही खत्म होगा मान लेंगे कि ऑफिसर एम्प्लॉय डीम्ड वहाँ से जा चुके हैं। Powers and duties of liquidator to verify claim of creditor, guys play claim of creditor को लिक्विडेट करेगा, कस्टडी ऑफ एसेट्स लेगा और डॉक्यूमेंट्स लेगा, फिर एक रिपोर्ट बनाएगा उसके ऊपर प्रोटेक्ट करेगा कंपनी के एसेट्स को। गाइस मैं एकदम स्पीड में बता रही हूँ क्योंकि एकदम कॉमन सेंस वाले पॉइंट्स है, इसमें से एग्जाम में वैसे भी नहीं आने वाला है। To carry the company business, ठीक है, to sell movable and immovable property, to deal with negotiable instrument, to issue notice to the debtors, to obtain professional assistance from experts, to invite and settle the creditor के claims, to institute and defend the legal proceedings, to investigate the undervalued, uh, preferential transactions, common seal of the company का यूज करना, अप्लाई करना डायरेक्शन जो कि एनसीएलटी ने दिया हुआ है, उसके बाद फिर परफॉर्म एनी अदर फंक्शन जो भी लगते हैं।
Liquidation of estates, assets including the uh, liquidation states, any assets over the company in ownership rights, जिसका राइट्स है वो कंपनी के ऊपर, ठीक है, जिस असेट का, ठीक है। Asset may or may not be in possession of a company, हो सकता है कि कंपनी के अंदर हो या कहीं और हो, वो ऐसा नहीं कि कहीं और रहेगा तो कंपनी का नहीं है, दोनों हो सकता है। इनटेंजिबल टेंजिबल एसेट्स जो रहेगी वो मूवेबल इमूवेबल कुछ भी हो सकते हैं, इंटेंजिबल एसेट्स भी हो सकते हैं, subject to determination of ownership, सिर्फ ओनरशिप के ऊपर बेसिस में अपन डिफाइन करेंगे कि वो उनका है या नहीं है। एसेट जो रहेगा वो recovered through avoidance of transaction देखेंगे। उसके बाद फिर asset relinquish by the secure creditor, हो सकता है कि सिक्योर क्रेडिटर छीन लिया हो असेट को, ठीक है, या फिर कोई अदर प्रॉपर्टी जो कंपनी से बिलोंग करती है, और प्रोसीड्स ऑफ लिक्विडेशन, ये सारी चीज़ जो रहेगी वो सब चीज़ इंक्लूड होगी एसेट्स में, ठीक है। अगर आपको पूछेंगे कि लिक्विडेशन का जो प्रोसीड्स है वो एसेट है क्या, तो हाँ वो एसेट है। कोई भी प्रॉपर्टी जो बिलोंग करती है ओनरशिप ऑफ कंपनी, वो सारी चीज़ असेट होती है। नेक्स्ट है एक्सक्लूड्स, क्या क्या एसेट्स नहीं होता। अगर कोई थर्ड पार्टी के पोजेशन में सामान है तो वो असेट नहीं है। कोई इनसिक्योरिटी कोलेट्रल है, मतलब कोई तुम फाइनेंशियल सर्विस लेके कोलेट्रल दिए हो तो वो तुम्हारा असेट नहीं है। कोई पर्सनल एसेट तुम्हारा शेयर होल्डर का, वो तुम्हारा एसेट नहीं है। Asset of a subsidiary company तुम्हारा एसेट नहीं है। Asset may not be prescribe by board, मतलब असेट कुछ कुछ ऐसा एसेट है जो बोर्ड बताएगी कि वो नहीं है। फिर से बता रही हूँ, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा। कौन सा एसेट कंपनी के नहीं होते, जो थर्ड पार्टी के पोजेशन में, जो कोलेट्रल की तरह रखे हुए हैं, जो पर्सनल एसेट्स है, जो सब्सिडरी कंपनी के, या फिर कोई बोर्ड ने बताया। आगे बढ़ते हैं, duties to form liquidation estates. कोई कोई सी ड्यूटी है जो कि लिक्विडेशन स्टेट्स बनती है, जैसे कि liquidator will form liquidation estates and will report NCLT for the same. ये बनाएगा स्टेट्स को और उसके बाद फिर इन्फॉर्म करेगा एनसीएलटी को। Liquidator can held this asset fiduciary to relationship benefit of a company and creditors liquidation will use the estates for the payment of a creditor as per section 53। ठीक है, पेमेंट के हिसाब से, क्रेडिटर के पेमेंट के हिसाब से वो लिक्विडेशन जो रहेगा वो एक रिलेशनशिप बनाएगा असेट के बीच में और क्रेडिटर के बीच में। ठीक है, फिर liquidator has a power to access information. Liquidator के पास पावर है कि वो इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकता है, ठीक है, उसके पास पावर है कि वो ओवरराइट कर सकता है कोई भी कॉन्फिडेंशियल एग्रीमेंट को, ठीक है। उसके बाद फिर वो फॉलोइंग सोर्सेज से इंफॉर्मेशन ला सकता है, इंफॉर्मेशन यूटिलिटी से, क्रेडिटर से इंफॉर्मेशन ले सकता है, क्रेडिट इंफॉर्मेशन, ठीक है, रजिस्टर्ड अथॉरिटी कोई होगी जो सेटअप की गई है गवर्नमेंट से, वहाँ से ला सकता है। उसके फिर इंफॉर्मेशन सिस्टम जो फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल नेचर का होता है वहाँ से ला सकता है। सरफेसी एक्ट में अगर कुछ होगा तो वहाँ से ला सकता है। कोई भी रिकॉर्ड जो बोर्ड मेंटेन करती है या कोई अदर बोर्ड बताएँगी। क्रेडिटर से मान लिया जाएगा कि इन्फॉर्मेशन जो भी देंगे वो तो देंगे, या क्रेडिटर तो देते ही अपने, ठीक है। फिर liquidation will have provide such information will in seven days. जो लिक्विडेटर रहता है वो सारी इन्फॉर्मेशन को सात दिन के अंदर बता देगा और can not provide resources can not be communicated to the creditors. If अगर कोई इन्फॉर्मेशन जो कि नहीं बताई गई है तो उसका रीजन बताना पड़ेगा तुमको कि क्यों नहीं बता रहे हो। अगर तुम बोलोगे मेरे को तो पता है बट मैं नहीं बताऊँगी जब भग, तो फिर तुम उसको रीजन बता देना कि क्यों भगा रहे हो। Consolidation of claim, देखो liquid liquid liquidation will receive and और collect the claim if creditor within thirty days from the commencement of liquidation. जो लिक्विडेशन रहेगा वो रिसीव हो जाएगा और कलेक्ट हो जाएगा सारी क्लेम्स लिक्विडेशन की थर्टी डेज के अंदर, ठीक है। जनरली जो क्रेडिटर्स रहते हैं वो क्लेम करते हैं, ऑटो वेरीफाई रहते हैं वो चीज़ें इंफॉर्मेशन सिस्टम में, बट कभी कभी ऐसा रहता है कि नहीं हो पाते तो वो लोग फाइल कर सकते हैं supporting documents. If creditor does not accept, अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते तो फिर सेक्शन 42 अप्लाई हो जाता है। Creditor can take bank his bank claim और can make variation in the claims. 14 days के अंदर उन लोग कोई भी क्लेम में चेंजेस कर सकते हैं। फिर सेक्शन 39 है verification of a claim by liquidator. Liquidator जो है वो वेरीफाई करेगा। लिक्विडेशन क्या है, लिक्विडेटर विल वेरीफाई करेगा सबसे पहले, वो वो एक्सेप्ट भी कर सकता है, उसमें रिजेक्ट भी कर सकता है। जो वेरिफिकेशन रहेगी वो रीजनेबल टाइम में की जाएगी और डिले उसमें नहीं करा जाएगा। लिक्विडेशन जो रहेगा वो वेरीफाई होगा, जेन्युइन नेचर वाले चीज़ों को अपन वेरीफाई करेंगे, ठीक है। फिर सेक्शन 40, और अगर जेन्युइन नहीं हुआ तो फिर उसको प्रूव करना पड़ेगा कि वो उसका क्लेम है। एडमिनिस्ट्रेशन और rejection of claim by liquidator, या तो वो एक्सेप्ट करेगा या तो रिजेक्ट करेगा क्लेम को। तो बेस्ड ऑन वेरिफिकेशन के तहत वो एक्सेप्ट भी कर सकता है, रिजेक्ट भी कर सकता है क्लेम को। कम्युनिकेट करना पड़ेगा अपना डिसीजन सात दिन के अंदर क्रेडिटर को, ठीक है, और रीजन बताना पड़ेगा अगर रिजेक्ट किया तो। Determine the value of claim, value of claim निकालना पड़ेगा। जो लिक्विडेटर है उसके पास पावर होती है कि वो वैल्यू निकाल सकता है क्लेम का, और जो वैल्यूएशन रहेगी उसका एविडेंस भी देना पड़ेगा कि किस बेसिस पे उसने निकाला है। Appeal against the decision of liquidator, upon appeal जो क्रेडिटर है वो अपील कर सकते हैं एनसीएलटी को कि हमको इनका, इनका जो वैल्यूएशन है नहीं पसंद आ रहा है करके, ठीक है। और जो अपील है वो चौदह दिन के अंदर अपन को करनी पड़ेगी। Avoidance of preferential transaction by the liquidator. Preferential transaction का मतलब क्या होता है कि जिसमें अपन ना कोई अनड्यू बेनिफिट देते क्रेडिटर को, एक से बदले दूसरे को दे रहे हैं। मतलब समझ लो कि चार क्रेडिटर्स है ना, तो एक उसमें से वो एक को प्रेफरेंशियल दे रहे हो, बाकी तीनों को नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो उसमें अपन अनड्यू बेनिफिट देते किसी एक क्रेडिटर को, ठीक है, उसका ट्रांसफर करते Share या दूसरी प्रॉपर्टी उसको सिक्योर करने के लिए, और फिर उसका जो ट्रांजेक्शन है वो फिफ्टी थ्री के तहत वॉयलेटेड होता है। ऐसे टाइप के ट्रांजेक्शन फिफ्टी थ्री के तहत वॉयलेटेड होते हैं। It does not it does not matter whether the preferential was given intentionally या इंटेंशनली, तुम जानबूझ के दिए या भूल से दे दिए, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, ये वॉइड होता है, वॉइड होता है, वॉइड होता है, ठीक है। और कोर्ट के ऑर्डर को इवन अगर कोर्ट का ऑर्डर आ भी जाए तब भी वो वॉइड ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद फिर सेक्शन 44 जो रहता है order of NCLT in case of preferential transactions. क्या ऑर्डर आ सकता है? If liquidator find preferential transaction, अगर कोई प्रेफरेंशियल ट्रांजैक्शंस होता है ना तो उसके लिए अप्रूवल चाहिए एनसीएलटी के अपन को, और फिर वो वॉइड हो जाता है। If NCLT is also find preferential, preferential given to someone and issue the following order.
The the transfer of books of property, transfer of money back to the company. देखो सबसे पहले उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा वापस से चीज़ों को, उसके बाद फिर मनी को वापस देना पड़ेगा, रिलीज करना पड़ेगा सिक्योरिटीज के इंटरेस्ट में जो है जेन्युइन डायरेक्शंस देने पड़ेंगे, डायरेक्शन देंगे ताकि डिस्चार्ज हो सके डेट, और फिर जो पर्सन रहेगा उसको पे करना पड़ेगा कंपनसेशन और डैमेजेस। उसके बाद फिर सेक्शन 45 जिसमें अपन अवॉइड करते हैं अंडर वैल्यू ट्रांजैक्शंस को, ठीक है। कोई भी ट्रांजैक्शन को अंडर वैल्यू करना हमारे हमारे लिए अच्छा नहीं होता। तो under value transaction means following two transaction, दो टाइप के ट्रांजैक्शन होते हैं। अगर किसी को अपन को गिफ्ट दे रहे हैं ट्रांजैक्शन को, या फिर अपन एक एक असेट के बदले किसी और को एसेट ट्रांसफर कर रहे हैं कम प्राइस पे, ट्रू प्राइस से कम प्राइस पे जब भेजते हैं तब उसको अंडर वैल्यूड ऑफ ट्रांजैक्शंस बोलते हैं। तो जो लिक्विडेटर रहेगा वो अप्रूव करवाएगा ये चीज़ को एनसीएलटी से, तब जाके आप ये कर सकते हो, नहीं, नहीं तो ये वॉइड होता है, ऐसा करना वॉइड होता है, तुम किसी को फ्री में सामान नहीं दे सकते, वॉइड होता है, ठीक है। फिर relevant period for avoidance of transactions, तो रिलेवेंट पीरियड का मतलब होता है कि total time before intimation of insolvency, insolvency होने से पहले जितना भी टाइम बता रहे हो तुम उसको अपन क्या बोलते हैं, relevant time. In case of related person, related party relevant time is a two year, दो साल को अपन रिलेवेंट टाइम माना जाता है, है ना। और रिलेटेड पार्टी जब होते हैं तब, और इन अदर केस बाकी के टाइम पे अपन क्या मानते हैं, एक साल मानते हैं उसको। अदर पार्टी की में दो और रिलेटेड में दो, सॉरी अदर में एक और रिलेटेड में दो। Application by creditor in case of under value transaction, अगर ट्रांजैक्शन अंडर वैल्यू रहता है तो क्रेडिटर जो रहेगा वो एप्लीकेशन दे सकता है। किसको देगा? If under value transaction has been taken place but still liquidator fail to report, और लिक्विडेटर जो है वो फेल हो गया रिपोर्ट करने के लिए अबाउट it, तो फिर वो अप्रोच कर सकते हैं एनसीएलटी को। समझ लो क्रेडिटर लिक्विडेटर को बोला कि यार देखो ये अंडर वैल्यू ट्रांजैक्शन है, तो जो लिक्विडेटर अगर वो नहीं कर पाया उस चीज़ को, मतलब एंटरटेन नहीं कर पा रहा है, तो एनसीएलटी को लोग बोल सकते हैं जाकर। एनसीएलटी जो रहेगा वो प्रॉपर ऑर्डर पास करेगा, फिर उसके बाद फिर इशू करेगा इंस्ट्रक्शंस बोर्ड को, और फिर बोर्ड जो रहेगी वो एक्शंस लेगी लिक्विडेटर के खिलाफ कि तुमने क्यों नहीं सुनी उसकी बात, ठीक है। Then order in case of under value transactions, following are the possible order which may be issue by NCLT. NCLT issue कर सकती कुछ कुछ ऑर्डर अगर अंडर वैल्यू ट्रांजैक्शंस होते हैं तो। सबसे पहले ट्रांसफर करवा सकती कंपनी को वापस, रिलीज करा देगी इंटरेस्ट जो भी है उसमें, ठीक है। उसके फिर पर्सन जो रहेगा वो डैमेजेस पे करेंगे, और फिर बैलेंस कंसिडरेशन जो भी रहेगा वो वापस करेंगे। ट्रांजैक्शन डिफॉल्टिंग क्रेडिटर्स, ठीक है। If the NCLT satisfied that the transaction was done by default conditions, it it can be declared null or void. Null और वॉइड मान लिया जाएगा अगर एनसीएलटी को ऐसा लगता है कि जो ट्रांजैक्शन था वो डिफॉल्ट था, ठीक है। Any person who receive some benefit out of such transaction will have refund, और अगर उसको कोई भी मिल जाता है जो उसके लायक नहीं था वो, तो उसको रिफंड करना चाहिए पूरे पैसा वापस, ठीक है। और any transaction enter into the company in good faith, अगर वो गुड फेथ पे होता है तो फिर उसको वॉइड नहीं माना जाता। हो सकता है ना भूल से हो जाए, तो फिर अगर वो गुड फेथ पे तो फिर उसको वॉइड नहीं मानेंगे।
उसके बाद फिर credit transactions. Extortionate transactions means transaction which are beyond the imagination and absolutely imprudent, मतलब एकदम फालतू के ट्रांजैक्शंस, ठीक है। तो इन सिंपल वर्ड अपन इसको बोल सकते हैं transaction which are never perform by the individual. कोई एक ऐसा काम जो कोई कर ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल, जैसे तारे तोड़ के लाना इम्पॉसिबल काम है, ठीक है। तो any such transaction done by the company, अगर कंपनी ने किया है दो साल के अंदर, जब इंसॉल्वेंसी स्टार्ट हुई उससे पहले दो साल पहले किया अगर ऐसा, तो जो लिक्विडेटर रहता है उसके ऊपर स्क्रूटनी करेगा, ठीक है। Before the start of insolvency will end under the scrutiny, ठीक है। Liquidation will have to take a prior approval of NCLT. इस इन ट्रांजैक्शंस के लिए उसको एनसीएलटी से प्रायर अप्रूवल लेना पड़ेगा और ये ट्रांजैक्शंस वॉइड होंगे, ठीक है। फिर से बता दूं कि एक बार, चलो मैं बता देती हूँ। देखो जो ये वाले टाइप के ट्रांजैक्शंस होते हैं ना, कौन से वाले टाइप की, देखो नाम से ही लग रहा है एक्स्ट्राऑर्डिनरी ट्रांजैक्शंस, ठीक है, एकदम अलग टाइप के ट्रांजैक्शन जो लोग इंडिविजुअल कर ही नहीं सकते वैसे काम, तो फिर वो जो ट्रांजैक्शन जो रहेगा two year before the start of insolvency will be under scrutiny by the liquidator. Liquidator जो रहेगा वो दो साल पहले इंसॉल्वेंसी के उसके ऊपर स्क्रूटनी करेगा, उसके बाद फिर वो अप्रूवल लेगा एनसीएलटी की और उसको वॉइड घोषित कर देगा। Order of NCLT in respect of extraordinary transactions, ठीक है। तो कोई कोई से जो होते हैं उसके लिए इशू करना पड़ेगा ट्रांजैक्शन, जैसे कि वापस कैसे सेम सेम चीज होती है गाइस, अभी अपन पढ़े ना वही वही चीज़ है, फिर से रिस्टोर करेगा प्रीवियस पोजीशंस को, ठीक है, सेट असाइड करेगा वहाँ के डेट्स को, ठीक है, मॉडिफाई करेगा टर्म्स और कंडीशंस को, इशू करेगा नोटिस, ठीक है, डैमेजेस पे करेगा, रिलीज करेगा इंटरेस्ट, सेम सेम है, ठीक है। Secure creditor in liquidation proceedings, guys अब बताना है कि सिक्योर क्रेडिटर कौन कौन होते हैं प्रोसीडिंग के दौरान, लिक्विडेशन प्रोसीडिंग के दौरान। तो whenever a secure loan is taken, collateral security goes to the creditor. When the liquidator takes place, secured creditor has a two options. देखो गाइस, जब भी ना अपन किसको लोन देते हैं ना बैंक वाले, तो लोग जमीन रख लेते हैं, कुछ भी रख लेते हैं, गोल्ड रख लेते हैं ताकि कोलेट्रल हो। तो उसके बारे में डिस्कशन हो रहा है यहाँ पर कि कोलेट्रल सिक्योरिटी अगर रखता है कोई क्रेडिटर्स तो उस केस पे क्या होगा। तो उसके दो ऑप्शन होता है, पहले वो कि वो सरेंडर कर दे अपने एसेट को, ठीक है, और वेट करे सेटलमेंट के लिए, या तो फिर जो सिक्योरिटी क्रेडिटर है ना वो परमिशन ले ले लिक्विडेटर से और सेल, सेल कर दे उसको और अपना ऐश करे। मैं रहती तो सेकंड ऑप्शन लेती क्योंकि मेरे को भरोसा नहीं फर्स्ट ऑप्शन पे, बट वो एज पर चॉइस होती है, ठीक है। If sale proceeds of any, अगर कोई सरप्लस होता है ना तो फिर वो कंपनी को वापस करेंगे, और डेफिसिट होगा ना तो फिर रिमेन अ लाइबिलिटी, और फिर उतना डेफिसिट जितना भी रहेगा वो लाइबिलिटी रहेगी कंपनी की। कॉमन सेंस था। Distribution of assets, once a liquidation estate is sold, सारे जैसे लिक्विडेशन हो जाता है, लिक्विडेशन जैसे हो जाता है तो सारे जो भी सेल किए हैं है ना उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं फॉलोइंग प्रायोरिटीज में। सबसे पहले अपन किसका खर्चा रखेंगे यार, इतना सारा रामझाम जो कराया है उसका खर्चा सबसे पहले रखना चाहिए ना अपन को, तो उनका खर्चा सबसे पहले रखते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या करते हैं, सेकंड में वर्कमैन ड्यू जो कि चौबीस महीने के अंदर अपन को देना ही होता है। वर्कमैन ड्यू मतलब जो लोग बेचारे लोग हमारे यहाँ काम किए, हमको इतना कोऑपरेट किए, उनका खर्चा सबसे पहले रखना पड़ता है उसके बाद, ठीक है। उसके बाद फिर जो एम्प्लॉयज़ है उनको रखेंगे। I am so sorry, सबसे पहले क्या रखें अपन, हाँ अपना ये जो इनका खर्चा रखे ना, जो अपना सी आर पी का उसका रखेंगे, उसके बाद फिर वर्कमैन का रखेंगे, फिर सिक्योर क्रेडिटर का रखेंगे, देन फिर एम्प्लॉय का रखेंगे, फिर अनसिक्योर क्रेडिटर्स, फिर लास्ट में second pending government dues, second बार जो लास्ट पेंडिंग ड्यूज रहेंगे दो साल से पहले से वाले उनको रखेंगे। उसके फिर सरफेसी एक्ट को पेमेंट करेंगे, देन रिमेनिंग ड्यूज जो बचेंगे, फिर प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर, फिर इक्विटी शेयर होल्डर। फिर जो लिक्विडेशन फीस है shall be paid by deducting the proportionate amount of payment to each person. और हर पर्सन को जैसे पेमेंट होते जाएगा ना तो लिक्विडेटर अपना परसेंटेज काटते जाएगा उतने प्रपोर्शन से, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि लिक्विडेटर को सबसे पहले दे दो, ऐसा नहीं, सब में से अपना परसेंट काटते जाएगा वो, ठीक है। फिर से बता देती हूँ सीक्वेंस क्या रहेगा। सबसे पहले सी I R P का रहेगा, उसके बाद फिर वर्कमैन, फिर क्रेडिटर्स सिक्योर वाले, देन एम्प्लॉइज, फिर अनसिक्योर क्रेडिटर्स, फिर गवर्नमेंट ड्यूज जो कि पुराने हैं दो साल से पहले के सरफेसी एक्ट वाले, फिर रिमेनिंग ड्यूज, उसके फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर, फिर इक्विटी शेयर होल्डर। जो लिक्विडेटर रहता है वो अपना परसेंटेज काटता है हर ट्रांजेक्शन के साथ, एज अ कमीशन टाइप का मान लो तुम, ठीक है। फिर dissolution of corporate debtors, dissolution of corporate debtors का मतलब when all the assets are realized and liability are paid off, liquidator will submit the financial report to NCLT. NCLT को अपन को रिपोर्ट फाइल करनी पड़ती है along with application of dissolution, dissolution के एप्लीकेशन के साथ साथ पे। If everything is verified, अगर सब कुछ वेरीफाइड हो जाता है, करेक्ट हो जाता है एनसीएलटी के लिए, तो फिर वो इशू करते हैं डिसोल्यूशन ऑर्डर। फिर जो एनसीएलटी रहती है वो ऑर्डर कर देती है कि डिसोल्यूशन करा दो आप करके। फिर जो कॉपी ऑफ ऑर्डर रहता है ना, उसके साथ अपन को रिपोर्ट देना पड़ता है सात दिन के अंदर आरओसी को, ठीक है। फिर से रिकॉल करवा देती हूँ मैं। डिसोल्यूशन ऑफ कॉर्पोरेट अगर क्वेश्चन आ गया डेटर्स का तो क्या लिखोगे कि जो असेट्स रहता है वो रियलाइज हो जाता है, लायबिलिटी जो पे ऑफ हो जाती है, उसके बाद अपन सबमिट करते हैं रिपोर्ट एनसीएलटी को, उसके साथ एप्लीकेशन देते हैं डिसोल्यूशन का। जो सब कुछ अगर वेरीफाई हो जाता है एनसीएलटी से तो फिर वो बोलती है कि डिसोल्यूशन कर दो करके। उसके बाद जब डिसोल्यूशन होता है तो सात दिन के अंदर अपन रिपोर्ट को आरओसी के पास सबमिट करते हैं। इसी के साथ गाइस मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारा ये रिवीजन आईबीसी का कंप्लीट होता है। बहुत मेहनत से वीडियो बनाया गाइस, प्लीज़ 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 आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आईबीसी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इतनी मेहनत से चैप्टर का रिवीजन करवाया है आप लोग को, ठीक है। एकदम मेरे शॉर्ट नोट्स में अपन को करें अपन टेन मार्क्स का इसमें से क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। प्लीज़ ये वाली वीडियो को कम से कम दो तीन बार देख लेना, अच्छे से आपका हो जाएगा। मेरे को एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी, बहुत ईजी है, यहाँ पे टर्म्स में कुछ भी कठिनाई नहीं है। तो फिर thank you so much for watching this video. I hope कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो कर चुके हो, बट लाइक भी करोगे वीडियो को तो मुझे अच्छा लगेगा। बाय बाय, और एग्जाम आ रहा है, पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। और ऐसी वीडियोस और आते रहेगी गाइज, आप चिंता ना करें, मैं पूरा लॉ कवर करने की कोशिश कर रही हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा लॉ की वीडियोस मैं आपके लिए और बनाऊंगी, और मैंने बाकी और रिविजनरी का बनाया हुआ है वो पेपर पैटर्न वगैरह, वो सब भी आप देख सकते हैं।